हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग दिल्ली के विषय में चर्चा करने जा रहे हैं। दिल्ली हमेशा चर्चा के केंद्र में रह रहती है। दिल्ली देश की राजधानी के रूप में निर्मित की गई है, आप जानते हैं। लेकिन दिल्ली को लेकर के जो विवाद उत्पन्न हुआ है वह LG लेफ्टिनेंट गवर्नर, उपराज्यपाल और मुख्यमंत्री के मध्य अधिकारों और दायित्वों के मध्य स्पष्टता को लेकर के विवाद उत्पन्न होता रहा है। आप इस विवाद से रूबरू होते रहे हैं। विगत वर्षों में, पिछले पाँच छः वर्षों में आपने यह विवाद मुखर होते देखा है। हालांकि 1991 के बाद दिल्ली में विधानसभा और मंत्रिपरिषद की रचना की गई और इसके बाद सदैव मुख्यमंत्री और LG के बीच विवाद होता रहा हो, ऐसे उदाहरण नहीं थे। अलग-अलग दलों की सरकारें थीं दिल्ली में और संघ के स्तर पर, लेकिन विवाद न के बराबर थे, लगभग नहीं थे। लेकिन पिछले पाँच छः वर्षों में दिल्ली के उपराज्यपाल और दिल्ली के मुख्यमंत्री के बीच न केवल विवाद उत्पन्न हुए, बल्कि विवाद अत्यंत मुखर रूप में उत्पन्न हुए। विवाद उच्च न्यायालय पहुंचा, उच्चतम न्यायालय पहुंचा। उच्चतम न्यायालय के निर्णय के बाद अब संसद ने ऐसे विवाद भविष्य में उत्पन्न न हो, इस बात को लेकर के स्थिति स्पष्ट कर दी है। लेकिन संसद ने जो स्थिति स्पष्ट की और उसके लिए जो AMENDMENT ACT अभी 2021 निर्मित किया गया, उसने एक नया विवाद उत्पन्न कर दिया है। स्वाभाविक सी बात है कि दिल्ली के संदर्भ में उत्पन्न हुए इस विवाद के कारण प्री के एग्ज़ाम और मेन के एग्जामिनेशन दोनों में प्रश्न बनने की संभावनाएं प्रबल रहेंगी। इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए हम लोग दिल्ली के इस संवैधानिक संदर्भ की व्यापक चर्चा करेंगे, विस्तारपूर्वक सभी पक्षों को शामिल करते हुए यहाँ पर चर्चा की जाएगी। तो मैं Dr. Adarsh Kumar आज आपसे इसी विषय पर चर्चा करने जा रहा हूँ कि वर्तमान समय में 2021 में जो दिल्ली के संदर्भ में संसद ने संशोधन अधिनियम पारित किया है, उस संशोधन अधिनियम से दिल्ली की स्थिति में क्या परिवर्तन आया है, यह संशोधन कितना उचित या अनुचित है और दिल्ली का ऐतिहासिक संदर्भ शासन और प्रशासन का क्या रहा है, इन्हीं पहलुओं की चर्चा हम लोग यहाँ पर करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग दिल्ली के इन सारे मुद्दों पर चर्चा करें, वर्तमान संदर्भों में चर्चा करें। इन वर्तमान संदर्भों में चर्चा करने से पहले हम एक ऐतिहासिक रूप से दिल्ली की स्थिति पर नज़र डाल लेते हैं कि ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य दिल्ली के शासन का क्या रहा है। आप जानते हैं ऐतिहासिक रूप से ब्रिटिश काल में 1911 में 1911 में दिल्ली को राजधानी बनाया गया।
और राजधानी बनाने के बाद दिल्ली के लिए एक चीफ कमिश्नर अपॉइंट किया गया, मुख्य आयुक्त की नियुक्ति की गई और उस मुख्य आयुक्त के माध्यम से, चीफ कमिश्नर के माध्यम से दिल्ली का प्रशासन चलाया जाता था। ये ब्रिटिश काल का डेवलपमेंट था। ब्रिटिश काल के बाद जब देश स्वतंत्र हुआ तो स्वतंत्रता मिलने के बाद संविधान में ए बी सी डी श्रेणी के राज्य राज्यों का निर्माण किया गया। ए श्रेणी के राज्य, बी श्रेणी के राज्य, सी श्रेणी के राज्य और डी श्रेणी के राज्य, चार कैटेगरी के राज्य बनाए गए। जो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन था हमारा, मूल संविधान था, उस मूल संविधान में ए बी सी डी चार कैटेगरी के राज्यों का वर्णन किया गया था। हम लोग उस परिप्रेक्ष्य में नहीं जाएंगे, पॉलिटी में हम लोग विस्तार से उसकी चर्चा करते हैं। हम लोग केवल दिल्ली को फोकस्ड होकर के अपनी चर्चा करेंगे, अन्यथा फिर चर्चा बहुत लंबी हो जाएगी, दो ढाई घंटे की क्लास, तीन घंटे की क्लास, फिर वो आपके लिए बोरिंग भी हो जाएगी। तो हम लोग केवल और केवल अपने टॉपिक पर फोकस्ड रहेंगे, बाकी जो अन्य मुद्दों की चर्चा है वो अलग-अलग टॉपिक में की जाएगी यदि आवश्यक होगा तो। तो हम लोग पॉलिटी में पढ़ते हैं कि मूल संविधान में, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में ए बी सी डी चार कैटेगरीज के राज्य बनाए गए थे, क्योंकि कुछ ब्रिटिश प्रांत थे, कुछ देशी रियासतें थीं, कुछ कमिश्नरेट थे, इन सबको मिलाकर के प्रांतों की रचना की गई। सी श्रेणी में दिल्ली को रखा गया, दिल्ली को सी श्रेणी में रखा गया, सी कैटेगरी में रखा गया। और इन ए बी सी डी श्रेणी के राज्यों के प्रशासन के लिए कि इन ए बी सी डी श्रेणी के राज्यों का प्रशासन कैसे चलेगा, इसके लिए संविधान में part six, part seven, part eight, part nine जोड़ दिया गया, कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया। ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन की हम लोग बात कर रहे हैं, मूल संविधान की हम लोग बात कर रहे हैं, जो 26 जनवरी 26 ऑफ जनवरी 1950 को लागू हुआ था। तो उस कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट 6, 7, 8, 9 का प्रावधान किया गया। ए और बी का, ए के विषय में, पार्ट ए के राज्यों के विषय में, ए श्रेणी के राज्यों के विषय में पार्ट 6 में प्रावधान किए गए, बी श्रेणी के राज्यों के विषय में पार्ट 7 में प्रावधान किए गए, सी श्रेणी के राज्यों के विषय में PART 8 में, और डी श्रेणी में केवल एक था अंडमान निकोबार, उसमें उसके लिए पार्ट 9 में प्रावधान किए गए। दिल्ली समेत जैसे अजमेर, भोपाल आदि, मणिपुर, त्रिपुरा, इन सभी को लेकर के दिल्ली समेत 10 राज्यों को दस राज्यों को, दस स्टेट को सी श्रेणी में शामिल किया गया और सी श्रेणी के लिए यह प्रावधान किया गया, सी श्रेणी के लिए यह प्रावधान किया गया कि इस श्रेणी में जो भी राज्य शामिल हैं उन राज्यों का प्रशासन राष्ट्रपति के द्वारा चलाया जाएगा। राष्ट्रपति ऐसे राज्यों का प्रशासन चलाने के लिए मुख्य आयुक्त की नियुक्ति करेगा या लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति करेगा और उसके माध्यम से सी सी श्रेणी के राज्यों का प्रशासन चलाएगा। ये PART 8 में, ये PART 8 में लिख दिया गया। 1956 तक, 1950 से लेकर के 1956 तक, 1956 तक यही व्यवस्था लागू रही। 1956 में फिर चेंज आया और 1956 में जब स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट पारित किया गया और सातवां संविधान संशोधन किया गया तो इसके माध्यम से 1956 में फिर चेंज किया गया और 1956 में आप जानते हैं सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के माध्यम से और साथ ही साथ राज्य पुनर्गठन अधिनियम पारित किया गया 1956 में। इन दोनों प्रावधानों के माध्यम से जो ए बी सी डी श्रेणी का दर्जा था वो समाप्त कर दिया गया। इसके माध्यम से ए बी सी डी श्रेणी समाप्त कर दी गई और चूंकि ये श्रेणी समाप्त कर दी गई इसलिए पार्ट 6, 7, 8, 9 में परिवर्तन लाए गए। 7 को समाप्त कर दिया गया, 8 को समाप्त कर दिया गया, 9 को समाप्त कर दिया गया और 6 को बना रहने दिया गया जो वर्तमान सभी राज्यों के लिए काम कर रहा है। 1956 में राज्य और UNION TERRITORY, संघ राज्य क्षेत्र, संघ राज्य क्षेत्र जिसे हम बोलचाल में केंद्र शासित प्रदेश कहते हैं, यद्यपि संविधान कहीं भी केंद्र शासित प्रदेश शब्द का प्रयोग नहीं करता, हालांकि हम लोग इसे बोलचाल में केंद्र शासित प्रदेश ही कहते हैं। तो राज्य और संघ राज्य क्षेत्र, ये दो कैटेगरीज बनाई गई, ये दो श्रेणियां निर्मित कर दी गई और ए बी सी डी की जो श्रेणियां थी राज्यों की वो समाप्त कर दी गई। जब राज्य और UNION TERRITORY की श्रेणी बनाई गई तो राज्य के लिए पार्ट 6 को फिर से संशोधित कर दिया गया, पार्ट 7 को समाप्त कर दिया गया। आज भी पार्ट 7 कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है। पार्ट 6 के बाद हम लोग सीधे PART 8 पढ़ते हैं। PART 8 को समाप्त कर दिया गया और नए PART 8 की रचना की गई और उस PART 8 को नाम दिया गया यूनियन टेरिटरीज।
यूनियन टेरिटरीज। पार्ट 9 को समाप्त कर दिया गया था, लेकिन जब सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पारित हुआ तो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के माध्यम से पार्ट 9 पंचायतों के रूप में ऐड कर दिया गया, तो पार्ट 9 फिर से पंचायतों के रूप में शामिल हो गया। अदरवाइज 1992 के पहले केवल और केवल पार्ट 6 और PART 8 ये दो शामिल थे। पार्ट 7 आज भी कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, हटा दिया गया है और पार्ट 9 पंचायत के रूप में बदल दिया गया। ये डेवलपमेंट हुआ। तो आप देखें यहाँ पर जब ए बी सी डी श्रेणी के राज्य बनाए गए थे तो सी श्रेणी में दिल्ली को शामिल किया गया और सी श्रेणी के राज्यों के विषय में व्यवस्था की गई कि ऐसे श्रेणी के राज्यों का प्रशासन राष्ट्रपति के द्वारा चलाया जाएगा, राष्ट्रपति चलाएगा। अर्थात सी श्रेणी में जिन राज्यों को शामिल किया गया उन्हें राज्यों की भांति स्वतंत्रता नहीं दी गई, उन्हें राज्यों की भांति स्वतंत्र सरकार बनाने और चलाने का अधिकार नहीं दिया गया। जब 1956 में ए बी सी डी श्रेणी के राज्यों का वर्गीकरण समाप्त किया गया और 1956 में राज्य और संघ राज्य क्षेत्र, स्टेट और यूनियन टेरिटरीज, इन दो नामों से क्लासिफिकेशन किया गया, तो इस क्लासिफिकेशन के बाद भी दिल्ली को UNION TERRITORY बनाया गया। वहां भी दिल्ली पार्ट सी में शामिल था और यहां भी दिल्ली को UNION TERRITORY बनाया गया। PART 8 में प्रावधान किया गया और PART 8 में यानी UNION TERRITORY के लिए जो प्रावधान किया गया उसमें भी यह व्यवस्था कर दी गई कि UNION TERRITORY का शासन राष्ट्रपति चलाएगा। इसीलिए इसे संघ राज्य क्षेत्र कहते हैं कि ये संघ की टेरिटरी है, स्टेट की नहीं। ये किसी स्टेट की टेरिटरी नहीं है, ये यूनियन की टेरिटरी है, ये संघ की टेरिटरी है और संघ के द्वारा ही यहाँ प्रशासन चलाया जाएगा, संघ के द्वारा ही यहाँ व्यवस्था बनाई और चलाई जाएगी। इसीलिए इसको ज़्यादा स्पष्ट करने के लिए बोलचाल में केंद्र शासित प्रदेश के नाम से पुकारा जाता है। यह शब्द ज़्यादा अच्छा स्पष्टीकरण देता है, इसीलिए बोलचाल में केंद्र शासित प्रदेश जैसे शब्द का ही प्रचलन रहा है। अर्थात ऐसा प्रदेश, ऐसा क्षेत्र, ऐसी टेरिटरी जो केंद्र के द्वारा प्रशासित है, जहां पर नियंत्रण केंद्र का है, केंद्र के अधीन वहां पर शासन चलाया जाता है। तो 1956 से दिल्ली UNION TERRITORY बना दी गई। अब इस व्यवस्था में आगे चल के थोड़ा सा फिर चेंज लाया गया। आगे चल करके 1963 में government of government of union territory act 1966 पारित किया गया, 1963 पारित किया गया पहले।
Government of union territories act 1963 पारित किया गया। इस government of UT act, government of union territories act 1963 के अंतर्गत ये प्रावधान किया गया कि किसी भी UNION TERRITORY में, किसी भी संघराज्य क्षेत्र में लेजिस्लेटिव असेंबली बनाई जा सकती है, एलए लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभा बनाई जा सकती है, और किसी भी UNION TERRITORY में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी मंत्रिपरिषद की रचना की जा सकती है। 1963 में संसद ने कानून बना करके यह व्यवस्था की, लेकिन दिल्ली को इसका अपवाद रखा गया। यह कहा गया कि यह प्रावधान जो 1963 का 1963 के एक्ट का जो प्रावधान है, जो विधानसभा और मंत्रिपरिषद की रचना का प्रावधान करता है, यह दिल्ली पर लागू नहीं होगा। दिल्ली को इसका अपवाद बनाया गया। तो अब तक दिल्ली के लिए यह व्यवस्था नहीं की गई। फिर 1966 में फिर से चेंज लाया गया और Delhi administration act, Delhi administration act पारित किया गया 1966 में। इस दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन एक्ट 1966 के माध्यम से, थोड़ा सा ये फैक्चुअल घटनाक्रम है, अभी एनालिसिस पर हम लोग आएंगे क्योंकि ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य बता रहे हैं, ऐतिहासिक संदर्भ बता रहे हैं, तो थोड़ा सा तथ्यात्मक चर्चा है, अभी फैक्ट वाइज चर्चा है। इसके बाद हम लोग आगे एनालिसिस पर आएंगे जो मुख्य परीक्षा मेन एग्जामिनेशन के नज़रिए से महत्वपूर्ण होगी। तो पहले इस हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव पर नज़र डाल लेते हैं, प्री से यहाँ प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन एक्ट 1966 पारित किया गया और इस दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन एक्ट 1966 में दिल्ली में लिमिटेड रिप्रेजेंटेशन का प्रावधान किया गया। लिमिटेड रिप्रेजेंटेशन, लिमिटेड रिप्रेजेंटेशन का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि केवल और केवल मेट्रोपॉलिटन काउंसिल बनाई गई, एक इलेक्टेड मेट्रोपॉलिटन काउंसिल का प्रावधान किया गया। मेट्रोपॉलिटन काउंसिल कि निर्वाचित की जाएगी नगर पालिका परिषद, और जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है वह लोकल एडमिनिस्ट्रेशन इस निर्वाचित नगर पालिका के माध्यम से चलाया जाएगा। इसके पहले इसके पहले तक दिल्ली में निर्वाचित व्यवस्था, निर्वाचित इकाई की व्यवस्था नहीं थी, किसी भी इलेक्टेड इकाई की व्यवस्था नहीं थी। हाँ, यह बात अवश्य है कि जब 1950 में जब 1950 में दिल्ली को पार्ट सी का स्टेट बनाया गया तो इस पार्ट सी के स्टेट के लिए यह व्यवस्था की गई कि दिल्ली के लिए एक विधानसभा बनाई जाएगी। ये 1950 में व्यवस्था की गई थी, लेकिन केवल यह व्यवस्था एक साल के लिए जीवित रही। एक साल बाद इस व्यवस्था को ख़त्म कर दिया गया। तो 1950 में पहली बार व्यवस्था की गई थी, लेकिन वो केवल 1951 तक रही। एक साल के लिए वह व्यवस्था जीवित रही, उसके बाद यह व्यवस्था समाप्त हो गई। आगे चल करके जो जिस जो व्यवस्था कंटिन्यू हुई वह व्यवस्था 1966 के एक्ट के माध्यम से हुई, जिसमें दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन एक्ट 1966 पारित किया गया और उसमें एक निर्वाचित स्थानीय इकाई, इलेक्टेड लोकल बॉडी का प्रावधान किया गया, जिससे स्थानीय मामलों का प्रबंध किया जा सके। लेकिन दिल्ली की जनसंख्या निरंतर बढ़ रही थी और बढ़ती हुई जनसंख्या को ध्यान में रखते हुए एक प्रशासक के द्वारा स्थानीय मामलों का, स्थानीय मामलों में केवल और केवल लोकल सब्जेक्ट शामिल नहीं है, बल्कि स्थानीय मामलों का अर्थ हुआ कि दिल्ली के सारे स्थानीय मामले, जिसमें शिक्षा, स्वास्थ्य, परिवहन, यातायात, संचार या कल्याण की सारी योजनाएं इत्यादि, जिसमें यह सब कुछ शामिल है। तो जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही थी, जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही थी, उस बढ़ती हुई जनसंख्या के अनुपात में एक व्यक्ति के द्वारा, केवल एक LG के द्वारा, केवल एक प्रशासक के द्वारा पूरे दिल्ली के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए काम करना कठिन भी होता जा रहा था। इसलिए इस परिप्रेक्ष्य को ध्यान में रखते हुए यह निर्णय लिया गया कि एक कमेटी बनाई जाए और उस कमेटी के माध्यम से इस बात की जांच की जाए कि क्या दिल्ली का प्रशासन चलाने के लिए एक लोकतांत्रिक सरकार स्थापित की जा सकती है, जो जो दिल्ली के लोगों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए, समस्याओं का समाधान करने के लिए लोकतांत्रिक आधार पर चुनी जाए और लोकतांत्रिक आधार पर उनका समाधान करे। दिल्ली रहेगी UNION TERRITORY ही, लेकिन स्थानीय विषयों का प्रबंध करने के लिए ऐसी व्यवस्था निर्मित कर दी जाए, ऐसी व्यवस्था बना दी जाए। इस बात को ध्यान में रखते हुए BALAKRISHNAN COMMITTEE बनाई गई 1987 में। 1987 में BALAKRISHNAN COMMITTEE का गठन किया गया। BALAKRISHNAN COMMITTEE ने इसी वर्ष अपनी रिपोर्ट भी दे दी। बालाकृष्णन समिति का गठन किया गया और इसने इसी साल अपनी रिपोर्ट दे दी। और इस रिपोर्ट में BALAKRISHNAN COMMITTEE ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि दिल्ली में एक विधानसभा और मंत्रिपरिषद का सृजन किया जाना चाहिए। मंत्रिपरिषद का सृजन किया जाना चाहिए।
BALAKRISHNAN COMMITTEE ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि दिल्ली में एक मंत्रिपरिषद और विधानसभा निर्मित की जानी चाहिए। लेकिन, लेकिन बालाकृष्णन समिति ने यह भी कहा कि दिल्ली UNION TERRITORY ही रहेगी और UNION TERRITORY रहते हुए दिल्ली में विधानसभा और मंत्रिपरिषद निर्मित की जाएगी। दिल्ली का इस, दिल्ली UNION TERRITORY का स्टेटस, स्टेटस एंजॉय करेगी, यही स्टेटस इसका कंटिन्यू रहेगा, इसे फुल फ्लेज्ड स्टेटहुड का स्टेटस नहीं दिया जा सकता। BALAKRISHNAN COMMITTEE ने अपनी रिपोर्ट में स्पष्ट रूप से लिखा, क्योंकि यह, अ, मुद्दा विगत वर्षों में चर्चा के केंद्र में रहा है कि क्या दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा दे दिया जाए, और देश के राजनीतिक दलों ने जो दिल्ली में चुनाव लड़ते हैं उन्होंने अपने एजेंडे में यह बात शामिल की है कि जब उनकी सरकार आएगी तो वे दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा दे देंगे। हालांकि यह पूरी तरीके से निरर्थक है, यह तथ्यहीन है। यह उन राजनेताओं को भी पता है कि यदि उनकी सरकार आएगी तो वे दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा नहीं दे सकते। मैं किसी राजनीतिक दल की बात नहीं कर रहा हूँ, केवल तथ्य की बात कर रहा हूँ। यह, अ, यह बात, यह तथ्य कांग्रेस के एजेंडे में भी शामिल है, बीजेपी के एजेंडे में भी शामिल है, और अब आम आदमी पार्टी इस एजेंडे को लेकर आगे बढ़ रही है। कांग्रेस की वर्षों तक सरकार रही संघ में, बीजेपी की सरकार दो टर्म से है, इसके पहले भी रह चुकी है। तो जिसकी भी सरकारें रही हैं सबके दलीय एजेंडे में है, लेकिन कोई भी दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा नहीं दे सकता, क्योंकि यह व्यावहारिक नहीं होगा। यह देश के लिए आत्मघाती कदम होगा। क्यों आत्मघाती कदम होगा, इसका स्पष्टीकरण अभी हम करते हैं, इसको बताते हैं। इसलिए दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा देने की जो मांग है वो पूर्णतः राजनीति से प्रेरित है। उसके पीछे कोई प्रशासनिक सुविधा नहीं है, उसके पीछे कोई शासन की सुविधा नहीं है। दूसरी ओर न ही स्टेटहुड का दर्जा मिलने से दिल्ली की जनता को कोई लाभ मिलने वाला है, कोई भला होने वाला है, बल्कि मुझे तो लगता है, व्यक्तिगत रूप से मेरा जो अनुभव है वह यह कहता है कि अगर दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा मिल जाएगा तो दिल्ली की स्थिति और बदतर हो जाएगी और देश की उससे भी बदतर। क्योंकि आज अगर दिल्ली स्टेटहुड नहीं है तो दिल्ली में पुलिस राज्य के नियंत्रण में नहीं है, वह सेंटर के नियंत्रण में है। सेंटर के पास इतनी फुर्सत नहीं कि वो पुलिस को इतना इंटरफेयर करे। इसलिए दिल्ली की पुलिस अन्य राज्यों की तुलना में पॉलिटिकल इंटरफेयर से मुक्त है, राजनीतिक हस्तक्षेप से मुक्त है।
नहीं है यह कहना निरर्थक होगा। देश के हर भाग में काम करने वाली पुलिस पर राजनीतिक हस्तक्षेप है, राज्यों में बहुत ज़्यादा है, लेकिन दिल्ली में नाम मात्र का है। लेकिन अगर स्टेटहुड का दर्जा मिल जाएगा तो दिल्ली की पुलिस भी राज पूर्ण रूप से राजनीतिक हस्तक्षेप का शिकार हो जाएगी और दिल्ली की व्यवस्था और जटिल और बदतर हो जाएगी। क्योंकि जैसे जैसे पुलिस पर राजनीतिक हस्तक्षेप बढ़ेगा वैसे वैसे पुलिस का अपराधीकरण होगा, क्योंकि राजनीति का अपराधीकरण तो देश में बड़े पैमाने पर प्रचलित ही है। अभी आपने दिल्ली में, अभी आपने उत्तर प्रदेश का एक घटनाक्रम देखा होगा। शैलेंद्र सिंह जो दिल्ली, जो उत्तर प्रदेश में डिप्टी एसपी थे, जब मुख्तार अंसारी जैसे माफिया को उन्होंने अरेस्ट करने का प्लान बनाया तो उन्हें इस्तीफा देना पड़ा और तत्कालीन सरकार ने उनके ऊपर फर्जी मुकदमा दर्ज कर दिया। मुलायम सिंह मुख्यमंत्री थे, उन्होंने फर्जी मुकदमा दर्ज करा दिया और वह फर्जी मुकदमा अभी जाकर के उनके ऊपर से हटाया गया, क्योंकि जो लोग भी उत्तर प्रदेश के शासन और प्रशासन व्यवस्था के बारे में जानकारी रखते हैं वह यह समझ रखते हैं कि शैलेंद्र सिंह बेहद ईमानदार पुलिस अधिकारी थे, बहुत अधिक ईमानदार पुलिस अधिकारी थे, लेकिन इस ईमानदारी की कीमत उन्हें एक फर्जी मुकदमे से चुकानी पड़ी और यह फर्जी मुकदमा मुख्यमंत्री के निर्देश के परिणाम स्वरूप लिखाया गया। कितनी बड़ी साजिश है राजनीति और अपराध की, जबकि मुख्तार अंसारी का आपराधिक इतिहास किसी से छुपा हुआ तथ्य नहीं है जो उत्तर प्रदेश की राजनीति के विषय में थोड़ी बहुत भी समझ रखते हैं। वह अंतर्राष्ट्रीय स्तर का माफिया है, हथियारों का तस्कर है, ड्रग का तस्कर है, भूमाफिया है, बहुत बड़े बड़े गंभीर आरोप हैं उसके ऊपर। तो हालांकि राजनीति के अपराधीकरण पर मैं एक अलग लेक्चर लूँगा किसी समय, क्योंकि प्रसंग में है, चर्चा में है, तो उस पर अलग चर्चा की जाएगी। तो ऐसी दशा में मैं आता हूं अपने विषय पर कि ऐसी दशा में अगर दिल्ली की दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा दे दिया जाएगा तो ऐसी ही कंडीशन पुलिस की दिल्ली में भी हो जाएगी, जबकि आज दिल्ली की पुलिस तुलनात्मक रूप से अन्य राज्यों की तुलना में निष्पक्ष है और पॉलिटिकल इंटरफेयर से लगभग मुक्त है। तो मुझे तो लगता है कि आज स्थिति बेहतर है स्टेटहुड बनने की तुलना में, लेकिन हम लोग इस बात पर विचार करेंगे कि स्टेटहुड का दर्जा BALAKRISHNAN COMMITTEE ने क्यों नहीं देने की बात की है। तो स्टेटहुड का दर्जा नहीं दिया जाना चाहिए। BALAKRISHNAN COMMITTEE ने कहा कि दिल्ली नेशनल कैपिटल है, राष्ट्रीय राजधानी है। राष्ट्रीय राजधानी होने के नाते दिल्ली पूरे राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करती है, यह पूरे देश का फेस है, चेहरा है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह राष्ट्र का चेहरा है, राष्ट्र को प्रतिनिधित्व करती है। राष्ट्रीय स्तर पर दिल्ली संघ की सरकार का प्रतिनिधित्व करती है और ऐसी दशा में दिल्ली केवल और केवल एक क्षेत्रीय इकाई का प्रतिनिधित्व नहीं करती। BALAKRISHNAN COMMITTEE की रिपोर्ट जो लिखती है वो कहती है कि दिल्ली केवल एक क्षेत्रीय इकाई का प्रतिनिधित्व नहीं करती, बल्कि दिल्ली अपने आप में संपूर्ण राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करती है। उन्होंने लिखा belongs to nation as a whole, कि दिल्ली केवल एक क्षेत्रीय इकाई, दिल्ली को एक क्षेत्रीय इकाई नहीं समझा जाना चाहिए, बल्कि दिल्ली को संपूर्ण राष्ट्र समझा जाना चाहिए, क्योंकि दिल्ली राष्ट्र की राजधानी है और राष्ट्र की राजधानी के रूप में वह संपूर्ण राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करती है। और सभी देशों ने, विश्व के सभी देशों ने अपनी अपनी राजधानियों के लिए यही दृष्टिकोण अपनाया है कि प्रत्येक देश की राजधानी उस राष्ट्र का संपूर्ण प्रतिनिधित्व करती है। वह एक टेरिटोरियल एरिया नहीं है, वह एक क्षेत्रीय इकाई नहीं है, बल्कि वह एक संपूर्ण राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करती है। और यही कारण है कि विश्व में कोई भी ऐसा राष्ट्र नहीं है, विश्व में कोई भी ऐसा देश नहीं है जो अपने राजधानी को स्वतंत्र राज्य का दर्जा दे। एक भी देश ऐसा नहीं है। भारत इस मामले में अलहदा है, भारत इस मामले में अलग है, जहां देश की राजधानी को स्वतंत्र राज्य का दर्जा देने की मांग की जा रही है, स्वतंत्र राज्य की राजधानी का दर्जा देने के लिए आंदोलन किया जा रहा है। भारत अपने आप में अनूठा है इस मामले में, क्योंकि ऐसा आंदोलन विश्व के किसी भी राष्ट्र में नहीं है, भारत को छोड़कर। और हमने बताया कि भारत में यह आंदोलन इसलिए है क्योंकि यह मुद्दा केवल और केवल राजनैतिक है, राजनीति से प्रेरित है, इसके पीछे कोई तथ्य और कोई तर्क नहीं है। मैंने समर्थन करने वाले लोगों से व्यक्तिगत रूप से पूछा कि इसके मुझे पांच लाभ गिनाइए, वे नहीं गिना सके, वे नहीं बता सके, लेकिन समर्थन करते हैं कि दिल्ली को राज्य का दर्जा दे दिया जाना चाहिए। स्वाभाविक सी बात है कि मुद्दा राजनीति से प्रेरित है। BALAKRISHNAN COMMITTEE की रिपोर्ट भी यही कहती है कि दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा नहीं देना चाहिए। आगे कहते हैं, BALAKRISHNAN COMMITTEE की रिपोर्ट आगे कहती है कि मान लीजिए अगर दिल्ली को हमने स्टेटहुड का स्टेटस दे दिया, दिल्ली को हमने राज्य का दर्जा दे दिया, तो यह संभव होगा कि दिल्ली में अलग दल की सरकार बने और संघीय स्तर पर अलग दल की सरकार बने। अगर अलग-अलग दलों की सरकारें बनेंगी, अलग-अलग दलों की सरकारें बनेंगी, तो BALAKRISHNAN COMMITTEE की रिपोर्ट लिखती है कि ऐसा करने से, ऐसा होने से जब अलग-अलग दलों की सरकारें बनेंगी तो दोनों के बीच कॉन्फ्लिक्ट पैदा होंगे और यह कॉन्फ्लिक्ट नेशनल इंटरेस्ट को प्रेजुडिस करेगा, यह राष्ट्रीय हितों को प्रतिकूल रूप से प्रभावित करेगा।
BALAKRISHNAN COMMITTEE की रिपोर्ट ने स्पष्ट रूप से लिखा है कि अगर संघ में और दिल्ली में अलग-अलग दलों की सरकारें निर्वाचित होंगी तो इससे राष्ट्रीय हित प्रतिकूल रूप से प्रभावित होगा। कैसे प्रभावित होगा? राष्ट्रीय हित राष्ट्र के अनु-, अनुरूप प्रभावित होगा प्रतिकूल रूप से, और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी, राष्ट्रीय स्तर पर भी और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी, दोनों स्तरों पर राष्ट्रीय हित प्रतिकूल रूप से प्रभावित होगा। कैसे? दे, देश को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विदेश नीति का संचालन करना होता है। सारी एम्बेसीज दिल्ली में हैं, दूतावास के अधिकारी सारे दिल्ली में मौजूद हैं, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि आते रहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन होते रहते हैं। अगर दिल्ली की पुलिस दिल्ली सरकार के हाथों में चली गई, संघ सरकार के हाथों में नहीं होगी, तो इन सब की सुरक्षा के लिए संघ की सरकार दिल्ली की सरकार पर निर्भर हो जाएगी। और आप कल्पना कीजिए कि अगर दिल्ली की सरकार और संघ सरकार में राजनीतिक प्रतिद्वंदिता बढ़ जाए, दोनों एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए तैयार हो जाएं, ऐसी दशा में अगर दिल्ली की सरकार संघ सरकार का सहयोग न करे तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की कितनी छवि खराब होगी और कोई भी देश भारत में अपने दूतावास में अधिक कर्मचारी भारत में रखना नहीं चाहेगा, बल्कि वह भारत से अपने दूतावास के अधिकारियों को वापस बुलाने की पहल करना शुरू कर देगा या फिर उन्हें यह कहने लगेगा कि आप स्वयं अपनी सुरक्षा पर ध्यान दें और अपने एम्बेसी के बाहर ज़्यादा न निकलें, आवश्यक हो तभी निकलें, अन्यथा न निकलें। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की छवि को कितना नकारात्मक तरीके से प्रभावित करेगा। इसी प्रकार अनेक घटनाक्रम समझाए जा सकते हैं, समझे जा सकते हैं। ये मैंने इंटरनेशनल लेवल का एक एग्जाम्पल आपको बताया। नेशनल लेवल का एक एग्जाम्पल लेते हैं कि राष्ट्रीय स्तर पर नेशनल इंटरेस्ट कैसे प्रतिकूल रूप से प्रभावित होते हैं। एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझाते हैं। मान लीजिए किसी दल को राष्ट्रीय स्तर दल का दर्जा मिलता है। अब जब राष्ट्रीय स्तर दल का दर्जा किसी भी राजनीतिक दल को दिया जाता है तो यह संघ सरकार का कर्तव्य बनता है कि उसे देश की राजधानी में अपना कार्यालय खोलने के लिए उसे भूमि उपलब्ध कराई जाए। अब यह संघ सरकार का कर्तव्य है। अब कल्पना कर लीजिए, मान लीजिए कि अगर दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा दे दिया जाए, स्टेटहुड का दर्जा दे देने पर यानी पूर्ण राज्य बना देने पर भूमि संघ सरकार के पास रही नहीं जाएगी, वो दिल्ली सरकार के पास चली जाएगी। अब संघ सरकार दिल्ली सरकार को पत्र लिखेगी कि भाई ये दल राजनीतिक राष्ट्रीय स्तर के राजनीतिक दल का दर्जा प्राप्त कर चुका है, इसे जमीन दो, इसे जगह दो। अब दिल्ली सरकार राजनीतिक प्रतिद्वंदितावश स्थान उपलब्ध नहीं करा पा रही है। तो जो मैंडेट संघ सरकार को दिया गया है कानून के माध्यम से, संविधान के माध्यम से, संघ सरकार अपने उस मैंडेट को पूरा कर पाने में, संघ सरकार अपने उस दायित्व को पूरा कर पाने में अनेक बाधाओं का सामना करेगी यदि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया जाए तो। स्वाभाविक सी बात है कि राजधानी राष्ट्र का चेहरा है और जब राजधानी के स्तर पर संघ और राज्य सरकारों के मध्य इस प्रकार का गहरा कॉन्फ्लिक्ट पैदा होगा तो यह राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय हितों को प्रतिकूल रूप से प्रभावित करेगा और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की छवि को भी प्रतिकूल रूप से प्रभावित करेगा, यहाँ तक कि नष्ट भी कर सकता है, खराब भी कर सकता है। यही कारण है कि BALAKRISHNAN COMMITTEE ने अपनी रिपोर्ट में यह स्पष्ट घोषणा कर दी कि दिल्ली में एक विधानसभा और मंत्रिपरिषद की रचना तो की जानी चाहिए, क्योंकि दिल्ली की जनसंख्या बढ़ रही है, इसलिए एक व्यक्ति के द्वारा प्रशासन संभव नहीं होगा, लेकिन दिल्ली इस UNION TERRITORY का स्टेटस ही एंजॉय करती रहेगी, दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा नहीं दिया जाएगा। BALAKRISHNAN COMMITTEE ने अपनी रिपोर्ट में एक बात और लिखी है। उन्होंने कहा कि अगर दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा दे दिया जाएगा तो Parliament का दिल्ली के ऊपर कंट्रोल लिमिटेड हो जाएगा या कमज़ोर हो जाएगा, अर्थात Parliament को दिल्ली के लिए कानून बनाने की शक्ति कम हो जाएगी या न के बराबर हो जाएगी या केवल इमरजेंसी सिचुएशंस में रह जाएगी। ऐसी स्थिति भी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत के लिए बाधाएं उत्पन्न करेगी और भारत की छवि खराब करेगी, क्योंकि आज अगर संसद को लगता है कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की स्थिति को मजबूत बनाने के लिए किसी कानून को बनाने की आवश्यकता है, तो संसद दिल्ली की स्थितियों को ध्यान में रखते हुए निसंकोच ऐसा कानून बना सकती है। लेकिन पूर्ण राज्य का दर्जा मिल जाने के बाद संसद की यह लिबर्टी छिन जाएगी और संसद की यह लिबर्टी छिन जाने से भारत की छवि को गंभीर क्षति पहुंचेगी। बालाकृष्णन अपनी रिपोर्ट में लिखते हैं कि एक संघ राज्य क्षेत्र के रूप में दिल्ली पर संघ सरकार का वाइटल कंट्रोल जरूरी है, जीवंत नियंत्रण आवश्यक है। अगर दिल्ली पर संघ सरकार का जीवंत नियंत्रण नहीं होगा तो यह भारत की छवि के लिए अच्छा नहीं होगा और भारत के बेहतर शासन और प्रशासन के लिए भी अच्छा नहीं माना जाएगा। इसीलिए दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा नहीं दिया जाना चाहिए। यह बात स्पष्ट तौर पर, यह बात स्पष्ट रूप में बालाकृष्णन ने अपनी रिपोर्ट में वर्णित की है, लिखी है।
तो जब भी हमसे यह प्रश्न पूछा जाता है, मेन एग्जामिनेशन में यह प्रश्न पूछा जाता है कि क्या दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा दिया जाना चाहिए या नहीं दिया जाना चाहिए, पक्ष और विपक्ष में अपने तर्क लिखें और कंक्लूजन भी आप दें। तो जब आप कंक्लूजन देंगे तो कंक्लूजन आप BALAKRISHNAN COMMITTEE की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ही देंगे। BALAKRISHNAN COMMITTEE ने जो तर्क बताए हैं उन्हीं तर्कों का हवाला देते हुए, उन्हीं तर्कों का निष्कर्ष ले, उन्हीं तर्कों के आधार पर निष्कर्ष देते हुए। पक्ष में जहाँ तक बात है, आप ये लिख सकते हैं कि लोकतांत्रिक तरीके से शासन चलाया जाना चाहिए और लोकतंत्र एक उदार शासन शैली है, इसलिए लोकतंत्र की अवधारणा को विस्तार देने के लिए पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाना चाहिए। साथ ही साथ पुलिस, कानून व्यवस्था और भूमि जैसे विषय भी दिल्ली के पास आ सकेंगे, इसलिए दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाना चाहिए। तो पक्ष में ये दो तीन बातें आप लिख सकते हैं, लेकिन पक्ष बहुत मजबूत नहीं है। दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा देने का पक्ष मजबूत नहीं है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। इसलिए कभी भी कंक्लूजन लिखिएगा तो पक्ष में मत लिखिएगा। मेरी राय यही है कि पक्ष में मत लिखिएगा, बाकी आप जैसा उचित समझें कर सकते हैं, लेकिन पक्ष में मत लिखिएगा, उसे विपक्ष में ही लिखिएगा। क्योंकि आ, हमने बताया उसके पीछे दो रीज़न है। पहला तो विश्व की कोई भी राजधानी संघ के नियंत्रण से मुक्त नहीं होती, वहाँ की केंद्रीय सरकार के नियंत्रण में ही रहती है, यही उचित भी है। दूसरा, BALAKRISHNAN COMMITTEE की रिपोर्ट। और तीसरा, अभी जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं आपसे मुद्दे को, तीसरा, SUPREME COURT ने जब 2018 में दिल्ली के मामले में अपना जजमेंट सुनाया तो उस जजमेंट में दिल उच्चतम न्यायालय ने इस बात की पुष्टि की कि दिल्ली का स्टेटस UNION TERRITORY का ही स्टेटस है और यही उचित है, यही उचित है। SUPREME COURT ने अपने जजमेंट में भी ये कमेंट किया है। तो जब कानून कहता है इस देश का, इस देश की कमेटी कहती है, इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस कहती हैं, SUPREME COURT का जजमेंट कहता है, तो अगर आप इसके अगेंस्ट जाकर के कंक्लूजन लिखेंगे तो वो बहुत तार्किक नहीं माना जाएगा। इसीलिए मैंने कहा कि जब आप कंक्लूजन लिखें तो कंक्लूजन लिखने में इस बात का ध्यान रखें कि हमारे पीछे फैक्ट क्या है। तो बाकी राजनीतिक आधारों पर मांग तो है ही पक्ष में, वो हमने आपको बता दिया। अब आते हैं हम, ये हमने एक ऐतिहासिक संदर्भ की चर्चा कर ली और इस ऐतिहासिक संदर्भ में हमने दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, हमने इस मुद्दे की भी चर्चा यहाँ पर कंप्लीट कर ली। अब आते हैं, इस मुद्दे को आगे बढ़ाते हैं और दिल्ली को लेकर के जो विवाद उत्पन्न हुआ उस विवाद की ओर बढ़ते हैं, जिसके कारण हम लोग आज इस टॉपिक का अध्ययन कर रहे हैं। तो उस विवाद की ओर बढ़ते हैं। दिल्ली में 1991 में 1991 में अधिनियम पारित किया गया, GNCTD act, government of national capital territory Delhi.
Government of National Capital Territory Delhi Act. 1991 में यह अधिनियम बनाया गया और यह अधिनियम बनाया गया सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, जो उनहत्तरवां संविधान संशोधन है, सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1991 के परिप्रेक्ष्य में। तो 1991 में दो घटनाक्रम घटे। अब मेन की थोड़ी एनालिसिस से फिर वापस थोड़ी सी फैक्चुअल चर्चा पर आते हैं, फैक्ट आधारित डिस्कशन पर आते हैं, प्री के एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो हम लोग यहाँ पर समझेंगे कि वर्तमान समय में दिल्ली का शासन प्रशासन कैसे चलता है, कैसे ये परिवर्तन लाया गया है, इस बात को समझते हैं, फिर विवाद पर आते हैं, फिर मेन एग्जामिनेशन वाले डिस्कशन पर स्विच करते हैं। 1991 में BALAKRISHNAN COMMITTEE की रिपोर्ट को स्वीकार कर लिया गया और BALAKRISHNAN COMMITTEE की रिपोर्ट को स्वीकार करते हुए sixty ninth constitutional amendment act 1991 पारित किया गया और इस एक्ट के माध्यम से, इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से कॉन्स्टिट्यूशन के PART 8, जो UNION TERRITORY का पार्ट है, इस PART 8 में आर्टिकल 239 क्लॉज कैपिटल डबल ए और article 239 clause capital A B add किया गया, जोड़ा गया। इन दोनों अनुच्छेदों को PART 8 में जोड़ दिया गया। इन दोनों अनुच्छेदों को जोड़ करके दिल्ली के विषय में, दिल्ली के विषय में एक विधानसभा और एक मंत्रिपरिषद की रचना का प्रावधान किया गया। इस संविधान संशोधन के माध्यम से यह बताया गया कि क्या होना चाहिए दिल्ली में, दिल्ली की व्यवस्था क्या होनी चाहिए। सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के माध्यम से यह व्यवस्था निर्मित कर दी गई। लेकिन अब यह व्यवस्था काम कैसे करेगी, कैसे करेगी, उस काम कैसे करेगी, इसके लिए एक कानून बनाया गया और उस कानून के अंतर्गत नियम बनाए गए। तो वह कानून बनाया गया GNCTD act, government of national capital territory Delhi act 1991 और इस कानून के अंतर्गत रूल भी फ्रेम किए गए भारत सरकार के गृह मंत्रालय के द्वारा। संसद ने कानून बनाया, संसद ने ये संविधान संशोधन किया और इस कानून के अंतर्गत भारत सरकार के गृह मंत्रालय के द्वारा रूल बनाया गया और इसी कानून, इसी रूल और इस सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के प्रावधानों के अनुरूप आज दिल्ली की सरकार चलाई जाती है, दिल्ली की गवर्नमेंट काम करती है। क्या है इन सारी बातों का संयुक्त निष्कर्ष? तो दिल्ली की वर्तमान व्यवस्था के विषय में चर्चा कर लेते हैं, फिर आगे हम लोग अध्ययन करते हैं। एक बार नज़र डालें, अगर आपने कोई क्वेश्चन पूछा हो तो क्वेश्चन भी ले लेंगे आपका, इसके बाद फिर चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। तो ठीक है, अ, अ, दिल्ली के संदर्भ में मैंने कहा कि क्वेश्चन भी हम लोग, हाँ आप क्वेश्चन विमलेश कहते हैं क्या क्वेश्चन लिख सकते हैं? बिल्कुल क्वेश्चन पूछ सकते हैं, लाइव क्लास है, मैं क्वेश्चन भी आप लोगों का बीच में देख लूँगा। तो एक क्वेश्चन मुझसे पूछा गया है, अजहारी स्टेटस क्रिएशन है कोई, उन्होंने लिखा है, किसी बच्चे ने अपना नाम नहीं लिखा है, दूसरे नाम से लिखा है। दिल्ली दंगे में पुलिस पर आरोप लगे हैं एक तरफा। देखिए जो पुलिस रिफॉर्म, ये पुलिस रिफॉर्म का इशू है, मैं यहाँ पर कहूँगा कि ये पुलिस रिफॉर्म का इशू है क्योंकि प्रत्येक क्षेत्रों में पुलिस की भूमिका बहुत अच्छी नहीं है। पुलिस पर भांति-भांति के आरोप लगते रहे हैं, पुलिस पर क्रिमिनलाइजेशन का आरोप भी लगता है कि पुलिस का भी अपराधीकरण हुआ है, पुलिस की भी अपराधियों से साठगांठ रही है। एन वोहरा की रिपोर्ट इस बात का स्पष्ट वर्णन करती है, जो हमने अपने एक वीडियो में अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर रखा है। एन वोहरा की रिपोर्ट आप पढ़ सकते हैं। तो इस फैक्ट के आधार पर आप कह सकते हैं कि दिल्ली पुलिस की भूमिका भी यदा कदा संदेह के दायरे में रही है, रहती है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन मैंने एक ओवरऑल डिस्कशन की बात की। अगर आप एक ओवरऑल पुलिस के रोल को एनालाइज करें पूरे विश्व में, सॉरी पूरे भारत में, तब आप ये पाएंगे कि दिल्ली की पुलिस पॉलिटिकल इंटरफेयर से अन्य क्षेत्रों की तुलना में मुक्त है। और अगर पॉलिटिकल इंटरफेयर कम होगा तो एफिशिएंसी बढ़ती है, इच्छा कार्य करने की क्षमता बढ़ती है। विमलेश कहते हैं किसी पॉलिटिकल पर्सन का नाम लिख सकते हैं? बिल्कुल नहीं लिख सकते, बिल्कुल भी नहीं लिख सकते। मैं अगर किसी पॉलिटिकल पर्सन का नाम बताता हूं तो आपको सिर्फ तथ्य की जानकारी देने के लिए बताता हूं, क्योंकि यदि मैं ये बताऊं कि एक समय एक मुख्यमंत्री था, एक समय एक पुलिस अधीक्षक था, तो ऐसा हुआ, तो आपको लगेगा कि ये कौन सी कहानी है, आपको मज़ा भी नहीं आएगा। तो एक इंटरेस्ट पैदा हो पढ़ने के लिए, पहली बात। दूसरी बात, आप तक, सही तथ्य से रूबरू हो, आप सही तथ्य की जानकारी रख सकें, केवल इस उद्देश्य से नाम बताया जाता है, अन्यथा नाम लिखने से बचते हैं हम, नाम नहीं लिखते हैं आंसर राइटिंग में।
तो ठीक है विमलेश, तो इस बात का ध्यान रखेंगे। तो अभी तक यही दो क्वेश्चन थे जो हमने ले लिए हैं। आगे चर्चा को हम लोग कंटिन्यू करते हैं, फिर अगर आप कोई क्वेश्चन पूछेंगे तो हम उस क्वेश्चन को भी ले लेंगे। तो अब हम लोग चर्चा करते हैं कि दिल्ली की व्यवस्था वर्तमान समय में चलती कैसे है और फिर इस व्यवस्था के कारण कैसे विवाद उत्पन्न हुआ है। तो कुछ फैक्चुअल डिस्कशन करते हैं, फैक्ट की चर्चा करते हैं और इस फैक्ट के बाद फिर हम लोग आगे एनालिसिस पर आते हैं मेन एग्जामिनेशन के नज़रिए से। तो प्री और मेन दोनों का कवरेज यहाँ पर इस तरीके से होता रहेगा। तो sixty ninth constitutional amendment act 1991 के माध्यम से कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ प्रावधान जोड़े गए। उन प्रावधानों के अनुरूप दिल्ली का शासन चलाया जाता है, दिल्ली की सरकार चलाई जाती है। क्या व्यवस्था जोड़ी गई है? दिल्ली UNION TERRITORY है, इसलिए दिल्ली का प्रशासन राष्ट्रपति चलाएगा, लेकिन दिल्ली का प्रशासन राष्ट्रपति जिस प्रशासक के नाम से चलाएगा उस प्रशासक को LG कहते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर कहते हैं। तो दिल्ली के लिए एक उपराज्यपाल की नियुक्ति की जाती है और राष्ट्रपति उपराज्यपाल की नियुक्ति करता है। दिल्ली का नाम बदल करके दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र किया गया है इस अधिनियम के द्वारा और इस संशोधन के द्वारा। दिल्ली को दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र कहा जाता है, national capital territory of Delhi कहते हैं इसे। तो National Capital Territory Delhi के नाम से इसे अब अभिव्यक्त किया जाता है। तो दिल्ली का नाम अकेले दिल्ली नहीं बल्कि राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र दिल्ली होगा। दिल्ली के लिए विधानसभा और मंत्रिपरिषद की रचना की गई है। सत्तर सदस्यीय विधानसभा है। विधानसभा में सत्तर सीटें होंगी, तो सत्तर सीटें हैं आज भी। सभी की सभी सीटें निर्वाचित होती हैं, इलेक्टेड होती हैं। भारत का निर्वाचन आयोग इलेक्शन कराता है। विधानसभा की अधिकतम दस प्रतिशत संख्या मंत्रिपरिषद की संख्या हो सकती है। तो दिल्ली में एक मुख्यमंत्री होगा और मुख्यमंत्री के साथ साथ अन्य मंत्री भी होंगे। मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की संख्या कितनी होगी? संविधान कहता है, कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि मुख्यमंत्री और मंत्री सहित मंत्रिपरिषद की कुल सदस्य संख्या विधानसभा की सदस्य संख्या के टेन परसेंट, दस प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि दिल्ली में विधानसभा में सत्तर सीटें हैं, सेवेंटी सीट्स हैं, तो दिल्ली में मंत्रिपरिषद की सदस्य संख्या सेवन होगी, including chief minister. Chief minister को शामिल करते हुए सात मंत्रिपरिषद में सदस्य संख्या होगी। कैसे नियुक्ति की जाती है? अब देखें, दिल्ली के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है।
उपराज्यपाल नहीं। लेकिन इसका अर्थ यह मत लगाइएगा आप कि सभी UNION TERRITORY के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, इसका यह अर्थ मत लगाइएगा, इसका यह अर्थ नहीं होगा, क्योंकि हर UNION TERRITORY के लिए अलग-अलग प्रावधान किए गए हैं, अलग-अलग व्यवस्था निर्मित की गई है। जैसे जम्मू कश्मीर भी UNION TERRITORY है और जम्मू कश्मीर की UNION TERRITORY के लिए जो व्यवस्था बनाई गई है वह Jammu Kashmir state reorganisation act 2019 के अंतर्गत निर्मित की गई है। और जम्मू कश्मीर UNION TERRITORY के लिए जो व्यवस्था बनाई गई है उस व्यवस्था के अंतर्गत जो जम्मू कश्मीर में मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाएगी वो LG करेगा, LG करेगा, प्रेसिडेंट नहीं करेगा। लेकिन इसके विपरीत दिल्ली, दिल्ली के मुख्यमंत्री की नियुक्ति LG नहीं करेगा, दिल्ली के मुख्यमंत्री की नियुक्ति प्रेसिडेंट करेगा। क्यों? क्योंकि दिल्ली की स्थिति और अन्य UNION TERRITORY की स्थिति अलग-अलग है। अलग-अलग UNION TERRITORY अलग-अलग पर्पस से बनाई गई हैं, कोई कल्चर पर्पस से, कोई स्ट्रेटजिक पर्पस से, कोई पॉलिटिकल डिस्प्यूट की वजह से। तो वो जब UNION TERRITORY पढ़ते हैं तो वहाँ चर्चा करते हैं, अभी वो चर्चा करना हमारा यहाँ उद्देश्य नहीं है, विपदगामी हो जाएगा डिस्कशन। तो दिल्ली UNION TERRITORY है इसलिए दिल्ली के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। जम्मू कश्मीर भी UNION TERRITORY है लेकिन जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करेगा, LG करेगा। यह अंतर है। क्यों यह अंतर बनाए रखा गया? क्योंकि दिल्ली UNION TERRITORY होते हुए देश की राजधानी भी है, दिल्ली UNION TERRITORY होते हुए देश की राजधानी भी है, जबकि जम्मू कश्मीर केवल UNION TERRITORY है। अंतर समझ रहे होंगे। तो इसलिए दिल्ली के विषय में केवल, तो इस मेरा यह बताने का पर्पज है कि यह यूनिवर्सल फैक्ट नहीं है कि UNION TERRITORY के चीफ मिनिस्टर को प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है, यह यूनिवर्सल फैक्ट नहीं है। अलग-अलग एक्ट में अलग-अलग प्रावधान है, अलग-अलग यूटी के लिए अलग-अलग प्रावधान है। दिल्ली के लिए प्रावधान है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी राष्ट्रपति ही मंत्रिपरिषद के परामर्श के आधार पर करेगा। दिल्ली के सभी मंत्री, सभी मंत्री में मुख्यमंत्री भी शामिल है, दिल्ली के सभी मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करेंगे। हालांकि विधानसभा पाँच साल के लिए चुनी जाती है, तो स्वाभाविक सी बात है कि सरकार का कार्यकाल, मंत्रिपरिषद का कार्यकाल भी पाँच वर्ष तक का हो सकता है अगर विश्वास बना रहेगा तो। लेकिन दिल्ली के सभी मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे, अर्थात राष्ट्रपति के प्रति व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी होंगे। राष्ट्रपति के प्रति व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी होंगे, राष्ट्रपति उनकी नियुक्ति करेगा, राष्ट्रपति उन्हें पद से हटा सकता है। और दिल्ली की मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से, चूंकि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है हमारे देश में, तो पार्लियामेंट्री सिस्टम के लक्षणों को भी शामिल किया गया है, जो ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल मानी जाती है, ज़्यादा अकाउंटेबल माना जाता है, जिसे हम कहते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत।
यही संसदीय प्रणाली की मूल धुरी मानी जाती है, यही संसदीय प्रणाली की नींव मानी जाती है, यही संसदीय प्रणाली का सार माना जाता है, डॉक्ट्रिन ऑफ कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसको यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया कि दिल्ली की मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से दिल्ली विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होगी, यानी मंत्रिपरिषद का कार्यकाल तभी तक होगा जब तक कि विधानसभा का विश्वास उसे प्राप्त रहेगा। तो यह सरकार की रचना के विषय में प्रावधान किया गया। अब बढ़ते हैं डिस्प्यूट की ओर धीरे धीरे। दिल्ली विधानसभा को राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार दिया गया है। कैसे दिया गया है इस बात को समझ लेते हैं। जो दिल्ली की विधानसभा है, दिल्ली विधानसभा को समवर्ती सूची के सभी विषयों पर कानून बनाने का अधिकार दिया गया है। जो कुछ लोग कहते हैं कि दिल्ली सरकार के पास कम अधिकार है, वह इस तथ्य को समझें कि दिल्ली विधानसभा के पास सभी विषयों पर, समवर्ती सूची के सभी विषयों पर विधि बनाने का अधिकार है, कानून बनाने का अधिकार है। और अगर दिल्ली विधानसभा के द्वारा बनाए गए किसी कानून और संसद के द्वारा बनाए गए किसी कानून में गतिरोध हो जाए, विरोधाभास हो जाए, तो जिस मात्रा में दिल्ली विधानसभा का कानून विरोधाभासी होगा उस मात्रा में शून्य होगा वह, और संसद का कानून ही प्रिवेल करेगा, संसद का कानून ही लागू होगा। लेकिन अगर समवर्ती सूची के बनाए गए उस कानून पर जो संसद के द्वारा बनाए गए कानून का विरोधी है, राष्ट्रपति परमिशन दे देता है, राष्ट्रपति अनुमति दे देता है, तो संसद के कानून का विरोधी होने के बावजूद भी वो लागू रहेगा। ये आप जानते होंगे, दिल्ली के विषय में जब प्री के लिए डिस्कशन किया जाता है तो वो हम लोग पढ़ते हैं। इसके बाद राज्य सूची के विषय पर आते हैं जो ज़्यादा विवादों में है। तो समवर्ती सूची के विषय पर मैंने बता दिया आपको। अब राज्य सूची के विषय पर चर्चा करते हैं। दिल्ली विधानसभा को राज्य सूची की एंट्री नंबर, प्रविष्टि संख्या 1, 2, 18, 64, 65 और 66 को छोड़कर, एक्सेप्ट, यानी ये अपवाद है, ये अपवाद है। राज्य सूची में, स्टेट लिस्ट में जितने भी सब्जेक्ट शामिल किए गए हैं उन सब्जेक्ट में एंट्री नंबर 1, 2, 18, 64 और 65, 66 पर दिल्ली की विधानसभा कानून नहीं बना सकती। अर्थात ये दिल्ली के अधिकार क्षेत्र में नहीं है, ये संघ के अधिकार क्षेत्र में है। Parliament को कानून बनाने का राइट होगा। 1 क्या है? 1 है पब्लिक ऑर्डर, जिसे आप कहते हैं कानून व्यवस्था, लोक व्यवस्था कहते हैं। तो पब्लिक ऑर्डर, कानून व्यवस्था कह देते हैं इसे। तो लोक व्यवस्था। दो क्या है? दो है पुलिस। पुलिस के विषय में इसी लिस्ट से यह स्पष्ट होता है कि दिल्ली की पुलिस संघ के नियंत्रण में है, दिल्ली सरकार के नियंत्रण में नहीं है, क्योंकि राज्य सूची के सारे विषय दिल्ली सरकार के पास हैं, दिल्ली विधानसभा के पास हैं। लेकिन ये एंट्रीज छोड़ करके, ये टॉपिक छोड़ करके, ये सब्जेक्ट छोड़ करके, पहला पब्लिक ऑर्डर, कानून व्यवस्था नहीं है दिल्ली सरकार के पास, ये संघ सरकार के नियंत्रण में है, पुलिस नहीं है। तीसरा लैंड, जमीन, भूमि नहीं है। क्यों नहीं है वो हमने अभी आपको बताया, स्पष्टीकरण दिया BALAKRISHNAN COMMITTEE की रिपोर्ट के आधार पर कि संघ सरकार को अपने दायित्वों का निर्वाह करने में राष्ट्रीय स्तर के और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के असुविधाओं का सामना करना पड़ेगा, इसलिए ये विषय संघ के नियंत्रण में रखे गए हैं। सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर ऑफेंसेस की बात करता है, अपराध की बात करता है कि इस स्टेट लिस्ट से रिलेटेड अगर कोई ऑफेंस है तो वे ऑफेंस। 65 पावर और ज्यूरिसडिक्शन कोर्ट के, कोर्ट के लिए बात करता है कि जो न्यायालय हैं उन न्यायालय के पावर और ज्यूरिसडिक्शन की बात करता है। तो न्यायालय के पावर और ज्यूरिसडिक्शन जो स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है, स्टेट के अधीन आने वाली कोर्ट के, वो भी यहाँ पर दिल्ली सरकार के नियंत्रण में नहीं होंगे, वो संघ के नियंत्रण में होंगे। और 66 ये फीस आदि के विषय में प्रावधान करता है कि राज्य सूची के विषयों से ले के संबंध में अगर कोई फीस आदि है तो उस फीस का निर्धारण करना है तो उन सारी बातों का जो अधिकार है वो संघ को होगा, यहाँ पर राज्यों को नहीं दिया जाएगा, यानी दिल्ली को नहीं दिया जाएगा। तो ये फीस आदि के विषय में है, except court fee, court fee इसमें शामिल नहीं है। इसमें कोर्ट में जो फी जमा की जाती है केस आदि में, केस में, एफिडेविट में, इन सब चीज़ों में, वो कोर्ट फी शामिल नहीं है। तो 64, 65, 66 को लेकर के कोई विवाद भी नहीं रहता, क्योंकि ये गौण महत्व के विषय रहते हैं सरकार चलाने के लिए। सरकार चलाने के लिए जो प्राथमिक महत्व के विषय हैं ये तीन हैं, कानून व्यवस्था, पुलिस और भूमि। जो मांग की जा रही है कि दिल्ली को स्वतंत्र राज्य का दर्जा दे दिया जाए, वो मांग इसीलिए है जिससे कि कानून व्यवस्था, पुलिस और भूमि दिल्ली सरकार के नियंत्रण में आ जाए और संघ सरकार का नियंत्रण उस पर से हट जाए और दिल्ली सरकार के नियंत्रण में यह विषय आ जाए, इसीलिए मांग की जा रही है। और मांग क्यों सपोर्ट नहीं करेंगे वो चर्चा हम कर चुके हैं।
तो राज्य सूची के सभी विषयों पर दिल्ली विधानसभा को विधि बनाने का अधिकार है और दिल्ली सरकार को अपनी सरकार चलाने का अधिकार है। लेकिन इन छह प्रविष्टियों को छोड़ करके, छह एंट्रीज को छोड़ करके, जिसमें ये तीन मेन एंट्रीज हैं जिनको लेकर के विवाद रहता है। ये दिल्ली की, दिल्ली का आज का स्टेटस है, कैसे दिल्ली काम करती है, दिल्ली की सरकार काम करती है। अब आगे बढ़ते हैं विवाद की ओर। कॉन्स्टिट्यूशन कहता है article 239 double A, capital double A जो जोड़ा गया है, यह कॉन्स्टिट्यूशन का यह प्रावधान कहता है कि अगर दिल्ली सरकार और उपराज्यपाल के बीच किसी विषय पर विवाद हो जाए, यानी LG और CM के बीच अगर किसी भी मुद्दे पर डिस्प्यूट हो जाता है, अगर कोई विवाद उत्पन्न हो जाता है, तो LG ऐसे विषय को समाधान के लिए राष्ट्रपति के पास भेजेगा, राष्ट्रपति के पास भेजेगा। राष्ट्रपति जो समाधान देगा उसी के अनुरूप LG और CM दोनों काम करेंगे। जो 239 डबल कैपिटल ए जोड़ा गया है संविधान में, उसका जो फोर्थ सब क्लॉज है, फोर्थ सब क्लॉज इसी बात का वर्णन करता है कि अगर दिल्ली के मुख्यमंत्री और उपराज्यपाल के बीच कोई कंट्रोवर्सी हो जाए, कोई डिस्प्यूट हो जाए, तो उपराज्यपाल उस विषय को राष्ट्रपति के पास भेजेगा और राष्ट्रपति जो समाधान देगा उसी के अनुरूप दोनों काम करेंगे। लेकिन मान लीजिए राष्ट्रपति ने समाधान देने में विलंब कर दिया, राष्ट्रपति ने समाधान देने में विलंब कर दिया और तुरंत निर्णय लेना आवश्यक है, तुरंत कार्यवाही करना आवश्यक है, तो यह सब क्लॉज कहता है, कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल का यह सब क्लॉज कहता है 239 double A clause double capital A का जो फोर्थ सब क्लॉज है वो ये कहता है कि यदि राष्ट्रपति से समाधान आने में विलंब है तो LG जैसा समझे निर्णय ले, मुख्यमंत्री नहीं। LG के पास निर्णय की शक्ति होगी, लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास निर्णय की शक्ति होगी, मुख्यमंत्री के पास निर्णय की शक्ति नहीं होगी। उच्चतम न्यायालय ने भी इस प्रावधान को संवैधानिक माना है और उच्चतम न्यायालय ने कहा कि यह प्रावधान संवैधानिक इसलिए है, यह उचित इसलिए है क्योंकि दिल्ली एक UNION TERRITORY का स्टेटस एंजॉय करती है, स्टेटहुड का स्टेटस नहीं। दिल्ली राज्य नहीं है, दिल्ली UNION TERRITORY है, इसलिए यह प्रावधान उचित है, ठीक है, गलत नहीं है।
तो अगर निर्णय में विलंब है तो LG को शक्ति दी गई है, चीफ मिनिस्टर को शक्ति नहीं दी गई। अब 1991 के बाद जब दिल्ली में विधानसभा और मंत्रिपरिषद बनाई गई तो दिल्ली में और संघ में अलग-अलग दलों की सरकारें रहीं, लेकिन प्रायः विवाद उत्पन्न नहीं हुआ। दोनों सामंजस्य बनाए रखते हुए कार्य करती रहीं। विवाद की उत्पत्ति तब हुई जब दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी। आम आदमी पार्टी की सरकार बनने के बाद प्रक्रियात्मक विषयों को लेकर के, प्रक्रिया के लिए जो नियम बनाए गए हैं उन नियमों को लेकर के दिल्ली के उपराज्यपाल और दिल्ली के मुख्यमंत्री के बीच विवाद की शुरुआत हो गई और यह विवाद निरंतर गहरा होता चला गया। आगे चल करके उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय में विवाद भी आए। अब हम लोग उस विवाद के पहलुओं पर आगे बढ़ते हैं, उसकी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और वहीं से फिर इस अमेंडमेंट के विषय में हम लोग आगे चर्चा करेंगे। तो ऐसे अनेक कदम उठाए जाने लगे दिल्ली सरकार के द्वारा, दिल्ली की निर्वाचित सरकार के द्वारा, जिस पर LG के निर्णय को लेकर, LG की संस्तुति को लेकर, LG की अनुमति को लेकर आपत्तियां प्रकट की जाने लगी और LG और मुख्यमंत्री के बीच विवाद गहरे होने लगे। जैसे कुछ एग्जाम्पल का कुछ एग्जाम्पल देते हैं आपको विवादों के विषय में। जैसे 2015 में दिल्ली की सर विधानसभा ने एक विधेयक पारित किया और एक विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस टेक्निकल यूनिवर्सिटी बनाने के लिए एक विधेयक पारित किया। अच्छी बात थी, यूनिवर्सिटीज़ बननी चाहिए, लेकिन उस विधेयक में यह स्पष्ट कर दिया गया कि जहां भी गवर्नमेंट शब्द लिखा जाएगा, जहां भी गवर्नमेंट शब्द लिखा जाएगा वहां गवर्नमेंट का मतलब होगा, जहां सरकार लिखा होगा वहां सरकार का मतलब होगा दिल्ली की निर्वाचित सरकार, यानी दिल्ली का मुख्यमंत्री, न कि LG, न कि लेफ्टिनेंट गवर्नर। यह विधेयक राष्ट्रपति के पास अनुमति के लिए गया। राष्ट्रपति ने इसे दिल्ली सरकार को वापस लौटा दिया, यह कमेंट करते हुए कि sixty ninth constitutional amendment act 1991, GNCTD act 1991 और उसके अधीन बनाए गए रूल्स के अनुरूप गवर्नमेंट की जो परिभाषा दी गई है, सरकार की जो परिभाषा दी गई है, वह तर्कसंगत नहीं है। इन प्रावधानों, संविधान के प्रावधान और कानून के प्रावधान, कानून के अधीन बनाए गए नियम के प्रावधानों के अनुरूप सरकार का अर्थ लेफ्टिनेंट गवर्नर होना चाहिए, दिल्ली सरकार नहीं।
यहाँ विवाद शुरू हो गया। और आप देखिए, अभी जो विधेयक, संशोधन विधेयक पारित हो गया, जो संशोधन अधिनियम बन गया, उसमें सरकार का स्पष्टीकरण दे दिया गया। तो विवादों से ही उपजा है यह वर्तमान संशोधन अधिनियम जो अभी जिसकी हम लोग चर्चा करेंगे। हालांकि जब ऐसा विवाद उत्पन्न हुआ, राष्ट्रपति की ओर से यह मैसेज आया और चूंकि कानूनों और नियमों के अनुरूप था, यह सब कुछ संविधान के अनुरूप था, तो प्रशासनिक अधिकारियों ने सलाह दी कि यही उचित है, इसलिए सरकार की परिभाषा बदल दी जाए, तो संशोधित कर दिया गया वो। लेकिन विवाद यही नहीं थमा। एंटी करप्शन ब्यूरो के नियुक्ति को लेकर के, एग्रीकल्चर लैंड के सर्किल रेट को लेकर के, जो दिल्ली के फाइनेंस मिनिस्टर मिनिस्टर थे उस समय भी, आज भी हैं, जब हम लोग पढ़ रहे हैं उस समय भी हैं, मनीष सिसोदिया, उन्होंने सर्किल, जो एग्रीकल्चर लैंड का सर्किल रेट है वो बढ़ा दिया। और जब सर्किल रेट बढ़ाया तो LG ने आपत्ति प्रकट कर दी। LG ने कहा कि लैंड हमारे कंट्रोल में है, सर्किल रेट आप नहीं बढ़ा सकते और अभी सर्किल रेट हम बढ़ाना नहीं चाहते। विवाद उत्पन्न हो गया इस बात को लेकर के। दिल्ली की निर्वाचित सरकार ने कहा कि मनीष सिसोदिया के पास वित्त मंत्रालय का भी प्रभार था, तो उन्होंने कहा कि हम सर्किल रेट बढ़ाना चाहते हैं, और LG ने मना कर दिया कि हम सर्किल रेट बढ़ाना नहीं चाहते। LG ने कहा कि सर्किल रेट बढ़ाना आपके अधिकार क्षेत्र में नहीं है, क्योंकि लैंड आपके अधिकार क्षेत्र में नहीं है। तो इस मुद्दे को लेकर के विवाद शुरू हो गया। इंक्वायरी कमीशन को लेकर के दिल्ली की विधानसभा ने अनेक मुद्दों पर इंक्वायरी कमीशन सेटअप करना शुरू कर दिया। तो इंक्वायरी कमीशन की स्थापना को लेकर के विवाद होने लगे कि भाई अगर संघ सरकार के अधिकारियों के विषय में, अगर केंद्र सरकार का कोई अधिकारी है, संघ सरकार का कोई अधिकारी है या संघ सरकार की कोई डील है, तो संघ सरकार के अधिकारी के खिलाफ, संघ सरकार की डील के खिलाफ कैसे दिल्ली की सरकार कोई इंक्वायरी सेटअप कर सकती है या दिल्ली की विधानसभा कैसे इंक्वायरी सेटअप कर सकती है? ये तो नहीं हो सकता, क्योंकि ये तो अल्ट्रा वायरस होगा, ये तो ज्यूरिसडिक्शन के बाहर की क्षेत्र होगी। तो ऐसे मुद्दों को लेकर के विवाद हुए। तो विवाद के नाना प्रकार थे, नाना प्रकार थे। मैंने कुछ एग्जाम्पल आपको दिए जिससे आप ये समझ सकें कि विवाद की प्रकृति क्या थी और कैसे विवाद उत्पन्न हुए। जब ऐसे विवाद उत्पन्न हुए तो दिल्ली उच्च न्यायालय में मुकदमा गया, DELHI HIGH COURT में मुकदमा गया ऐसे मुद्दों को लेकर के, जिससे कि स्थिति को स्पष्ट किया जाए। DELHI HIGH COURT ने 2016 में अपना जजमेंट सुनाया और DELHI HIGH COURT ने कहा, अपने जजमेंट में कहा कि ARTICLE 239 कहता है कि दिल्ली का शासन राष्ट्रपति चलाएगा, क्योंकि दिल्ली UNION TERRITORY है, इसलिए दिल्ली का शासन राष्ट्रपति चलाएगा या किसी भी UNION TERRITORY का शासन राष्ट्रपति चलाएगा। इसी आर्टिकल के परिप्रेक्ष्य में आगे ARTICLE 239 डबल कैपिटल ए और इन सब अनुच्छेदों के परिप्रेक्ष्य में ही दिल्ली की व्याख्या की जानी चाहिए और इस व्याख्या के अनुरूप LG को प्रमुखता दी जानी चाहिए। LG ही गवर्नमेंट है, LG ही गवर्नमेंट है, चीफ मिनिस्टर नहीं। और प्रक्रियात्मक नियम जो बनाए गए हैं उन नियमों में जहां-जहां LG को वरीयता दी गई है अनुमति देने की या दिल्ली की सरकार को अनुमति प्राप्त करने की, उन सारे प्रक्रियाओं और नियमों का पालन करना पड़ेगा। अगर उन प्रक्रियाओं और नियमों की अवहेलना की जाती है तो ऐसी कार्यवाहियाँ विधि विरुद्ध मानी जाएंगी, संविधान विरुद्ध मानी जाएंगी। तो दिल्ली की सरकार ने स्पष्ट कर दिया, दिल्ली उच्च न्यायालय ने स्पष्ट कर दिया, DELHI HIGH COURT ने स्पष्ट कर दिया कि दिल्ली का जो हेड है, दिल्ली की सरकार का जो मुखिया है वो LG है, हेड ऑफ गवर्नमेंट है, head of government of Delhi है, यही दिल्ली की सरकार का मुखिया है। लेकिन अब दिल्ली की सरकार दिल्ली उच्च न्यायालय के इस फैसले से संतुष्ट नहीं हुई, क्योंकि दिल्ली उच्च न्यायालय का निर्णय संघ के पक्ष में झुका हुआ था। नतीजा ये हुआ कि दिल्ली के स्टेटस को लेकर के अब उच्चतम न्यायालय में अपील दायर की गई। DELHI HIGH COURT के इस जजमेंट के अगेंस्ट SUPREME COURT में अपील हुई। मामला SUPREME COURT में चला, लंबे समय तक चला और 4 जुलाई को 2018 को SUPREME COURT ने जजमेंट सुनाया। SUPREME COURT ने अपना निर्णय दिया। SUPREME COURT ने कहा कि LG को पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के सिद्धांत के अनुरूप कार्य करना चाहिए, इसलिए LG को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एड और एडवाइस के आधार पर काम करना होगा, मंत्रिपरिषद के सहायता और सलाह के आधार पर काम करना होगा। LG को मंत्रिपरिषद की सहायता और सलाह के आधार पर ही कार्य करना होगा, क्योंकि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के अनुरूप काम करना होगा। केवल उन प्रविष्टियों को छोड़कर जो हमने अभी बताया, एंट्रीज नंबर 1 2 8, 18, 64, 65, 66, इन एंट्रीज नंबर को छोड़ करके, यानी land, police, law and order और वो जो तीनों मामले हैं, उन मामलों को छोड़ करके उन मामलों में LG को वरीयता दी जाएगी।
उन मामलों में LG हेड माना जाएगा। इसके अतिरिक्त सभी मामलों में महत्व मंत्रिपरिषद का होगा और मंत्रिपरिषद के द्वारा दिए गए परामर्श के आधार पर ही LG को कार्य करना होगा। उच्चतम न्यायालय ने 4 जुलाई 2018 के निर्णय में यह बात स्पष्ट कर दी। अच्छा निर्णय था, लेकिन अब इस निर्णय में LG और चीफ मिनिस्टर के बीच जो डिस्प्यूट के बिंदु हैं वो पूरी तरीके से क्लैरिफाई नहीं हुए। पूरी तरीके से क्लैरिफाई इसलिए नहीं हुए क्योंकि अब सर्विसेज किसके अंडर में आएंगी, सर्विसेज किसके अंडर में आएंगी? किसी भी अधिकारी की, किसी भी अधिकारी का ट्रांसफ़र करना है, पोस्टिंग करनी है, अपॉइंटमेंट करना है, तो अब अगर दिल्ली सरकार का मुख्य सचिव है, दिल्ली सरकार का संयुक्त सचिव है किसी भी विभाग का, तो उसका ट्रांसफ़र होना है, उसकी नियुक्ति होनी है, तो इन मामलों में अधिकार किसे होगा? क्या मुख्यमंत्री को दिया जाए या फिर दिल्ली UNION TERRITORY है, ऐसे अधिकार राष्ट्रपति के पास हो, क्योंकि दिल्ली का शासन तो राष्ट्रपति के द्वारा चलाया जाना चाहिए। इसलिए उच्चतम न्यायालय ने निर्णय तो सुनाया, लेकिन उच्चतम न्यायालय के इस निर्णय से विवाद समाप्त नहीं हुआ, क्योंकि उच्चतम न्यायालय का यह निर्णय बहुत स्पष्ट करने वाला नहीं था। उच्चतम न्यायालय ने जैसे संसदीय परंपरा का इतिहास हमारे देश में है, उसी संसदीय परंपरा के डॉक्ट्रिन को फॉलो करते हुए उसने अपनी बात कह दी, उसने अपना निर्णय सुना दिया। मैं उच्चतम न्यायालय के निर्णय की आलोचना नहीं कर रहा हूं, लेकिन उच्चतम न्यायालय के निर्णयों में अधिक स्पष्टता नहीं रही, यह बात किसी यह बात अतथ्य नहीं है, यह तथ्य है, यह फैक्ट है। और यही कारण है कि यह जजमेंट आने के बाद बावजूद भी यह समझा गया कि अब LG और CM के बीच के टकराव समाप्त हो जाएंगे, लेकिन टकराव तो समाप्त होने वाले ही नहीं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं, बहुत सारे ऐसे विषय हैं जहां पर national interest, international interest prevail करने लगता है, राष्ट्रीय हित और अंतर्राष्ट्रीय हित केंद्र में आने लगता है जब दिल्ली विधानसभा कानून बनाने लगती है। अगर दिल्ली विधानसभा कानून बना रही है और उसमें राष्ट्रीय हित और अंतर्राष्ट्रीय हित परोक्ष या प्रत्यक्ष रूप में कहीं इन्वॉल्व है, तब क्या होगा? क्या LG दिल्ली विधानसभा के अनुरूप मान जाएगा? क्या दिल्ली विधानसभा को ऐसा कार्य करने देगा जहां राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय हित शामिल हो जाएंगे ऐसे कार्यों में? और वह विषय इस 1 2 8 64 65 66 में नहीं आते।
तो ये तो अनसुलझा हुआ प्रश्न है। उच्चतम न्यायालय ने इस बारे में कोई टिप्पणी नहीं की, उच्चतम न्यायालय मौन रह गया। उसने कहा नहीं, सब कुछ सरकार वैसे ही चलेगी जैसे राज्यों में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी चलती है, वैसे दिल्ली में भी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी चलेगी और LG को मुख्यमंत्री के परामर्श पर काम करना पड़ेगा, केवल उन बिंदुओं को छोड़ करके। लेकिन अगर उन बिंदुओं के अलावा भी ऐसे प्रश्न उत्पन्न हो जाएं तब क्या होगा? तो क्या ये मान लिया जाएगा कि दिल्ली का मुख्यमंत्री ही सर्व, सर्वे सर्वा होगा, दिल्ली की विधानसभा ही सर्वे सर्वा होगी? और अगर दिल्ली की मुख्यमंत्री और दिल्ली का मुख्यमंत्री और दिल्ली का विधानसभा ऐसे मुद्दों पर सर्वे सर्वा हो गया तो फिर UNION TERRITORY का महत्व क्या है फिर? तो UNION TERRITORY बनाने का औचित्य क्या है फिर? और दिल्ली की जो इस, दिल्ली का जो स्टेटस कैपिटल के रूप में डिटोरिएट होगा, जो क्षतिग्रस्त होगा, उसका जिम्मेदार कौन होगा फिर? तो उच्चतम न्यायालय ने निर्णय तो दिया, लेकिन उच्चतम न्यायालय के निर्णयों में स्पष्टता नहीं थी, क्लैरिटी नहीं थी, इसलिए विवादों का समापन होना संभव नहीं था। हालांकि जो लोग दिल्ली सरकार के फेवर में थे, क्योंकि मुद्दा हमेशा विवादित होता है, राजनीतिक आधार पर विवादित होता है, तो जो लोग दिल्ली सरकार के फेवर में राजनीतिक रूप से थे वे बड़े खुश हुए कि चलो अच्छा हुआ SUPREME COURT ने बढ़िया जजमेंट दिया। लेकिन आप इस जजमेंट को एनालाइज कीजिए, क्रिटिकली एनालाइज कीजिए, तो आप पाएंगे कि उच्चतम न्यायालय के इस जजमेंट में बहुत सारी कमियां हैं, बहुत सारी डिमेरिट हैं। स्वाभाविक सी बात है कि इन अस्पष्टता को दूर करना आवश्यक हो गया था। 2019 में ऐसे ही सर्विसेज के मुद्दे को लेकर के SUPREME COURT में एक केस आया, दिल्ली में ही सर्विसेज को लेकर, ट्रांसफर, पोस्टिंग, अपॉइंटमेंट, इन सारी बातों को लेकर के एक केस आया SUPREME COURT में। अब SUPREME COURT ने 2018 में जो जजमेंट दिया था, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी, संवैधानिक बेंच थी। मैं इस जजमेंट को बहुत अच्छा नहीं मानता क्योंकि अधिक स्पष्टता होनी चाहिए थी जो नहीं किया गया। इसलिए 2019 में डिवीजन बेंच में, यानी दो न्यायाधीशों की बेंच में एक प्रकरण आया, सर्विसेज से रिलेटेड एक मैटर आया। अब दो जजेस की बेंच थी, जस्टिस अशोक भूषण और जस्टिस ए के सीकरी। दोनों जजेस में डिस्प्यूट हो गया, दोनों जज का ओपिनियन डिफरेंस हो गया। अब डिफरेंस ओपिनियन हो गया, स्प्लिट ओपिनियन हो गया, तो अब जजमेंट कैसे आवे? जाहिर सी बात है लार्जर बेंच में मैटर रेफर होगा तभी ओपिनियन आएगा, तभी जजमेंट आएगा। तो जजेस भी जजेस भी ऐसे मुद्दों को लेकर के डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रखते रहे हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रखते रहे हैं। तो जब जजेस में जो कानून और संविधान के विशेषज्ञ हैं, जानकार हैं, उनमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, तो स्वाभाविक सी बात है यह निश्चित रूप से निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि अभी भी दिल्ली के सरकार के विषय में स्पष्टता की आवश्यकता थी।
क्योंकि जब इस निर्णय के बाद 2018 के निर्णय के बाद 2019 में नए मुद्दे विवादित होने लगे और उच्चतम न्यायालय में पहुंचे तो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों में ही आपस में मतभेद हो गया, विवाद हो गया कि निर्णय किसके पक्ष में जाए, दिल्ली सरकार के फेवर में जाए या LG के फेवर में जाए। फेवर का मतलब यहाँ पर LG को प्रमुखता दी जाए या दिल्ली की निर्वाचित सरकार को प्रमुखता दी जाए। क्योंकि एक तथ्य यह भी है कि दिल्ली UNION TERRITORY है और UNION TERRITORY के साथ साथ नेशनल कैपिटल भी। जो भी जजमेंट देना है, जो भी कदम उठाना है, इन दोनों तथ्यों को साथ रखकर उठाना होगा। इन तथ्यों को इग्नोर करके केवल लिबरल तरीके से डेमोक्रेटिक पैटर्न पर व्याख्या करेंगे तो देश का नुकसान हो जाएगा, देश का नुकसान हो जाएगा। इसलिए जब न्यायाधीश भी एनालिसिस करते हैं तो न्यायाधीशों को भी अपनी इस एनालिसिस में ध्यान रखना होगा। जब 2019 के केस में न्यायाधीश ने इस बात का ध्यान रखा तो वो डिफर कर गया जजमेंट से, अपने ही जजमेंट से डिफर कर गया। तो स्वाभाविक सी बात है कि जब इस प्रकार के मुद्दे सामने आने लगे कि दिल्ली की सरकार की स्थिति को लेकर के स्पष्टता नहीं है, तब 2021 का संशोधन अधिनियम अस्तित्व में आया, जिससे कि भविष्य में दिल्ली के उपराज्यपाल और दिल्ली के मुख्यमंत्री को लेकर के किसी भी प्रकार के विवाद की संभावना न रहे, क्योंकि विवाद होने से सरकारों की छवि भी दूषित होती है और विवाद होने से सरकारों की क्षमता भी नकारात्मक तरीके से प्रभावित होती है। इसलिए इन दोनों नकारात्मक प्रवृत्तियों से बचा जा सके, इसलिए दिल्ली सरकार के विषय में स्पष्टता कर देनी चाहिए। इसी स्पष्टता के लिए, इसी बात को ध्यान में रखते हुए GNCTD Amendment Act 2021 पारित किया गया, जिसके कारण हम लोग इतना सब कुछ पढ़ चुके हैं और बाकी आगे पढ़ने जा रहे हैं। तो क्या है ये, हमने अभी GNCTD का फुल फॉर्म लिखा था यहाँ पे, द गवर्नमेंट, फिर से लिख देते हैं, the government of national capital territory of Delhi, राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र दिल्ली की सरकार का संशोधन अधिनियम, अमेंडमेंट एक्ट।
तो 2021 में यह विधेयक प्रस्तुत किया गया और तेजी के साथ इस विधेयक को पारित कर दिया गया, राष्ट्रपति की अनुमति भी मिल गई और यह अधिनियम का रूप ले चुका है, कानून बन चुका है। 15 मार्च को लोकसभा में पेश किया गया था, 15 मार्च 2021 को। तो फिलहाल ये डेट्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, और अनावश्यक तथ्य इकट्ठा करके बोझ ग्रहण करने का कोई मतलब नहीं है। तो राष्ट्रपति ने अनुमति प्रदान कर दी है इस विधेयक को और यह अधिनियम का रूप ले चुका है, GNCTD amendment act 2021। यह अधिनियम जो GNCTD act 1991 पारित किया गया था, Government of National Capital Territory Delhi Act 1991 पारित किया गया था, जिस अधिनियम के अनुरूप, जिस अधिनियम के अनुसार दिल्ली में सरकार बनाई और चलाई जाती है, सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के अनुसरण में यह अधिनियम निर्मित किया गया था। इस अधिनियम में संशोधन का प्रावधान करता है यह संशोधन अधिनियम। तो GNCTD act 1991 में संशोधन किया गया और उसी संशोधन को GNCTD amendment act 2021 के नाम से जाना जाता है। यह संशोधन दिल्ली की सरकार के विषय में अधिक स्पष्टता लाने के लिए किया गया है, जिससे कि LG और मुख्यमंत्री के बीच शक्तियों के बंटवारे को लेकर, शक्तियों के प्रयोग को लेकर, विवादों के समाधान को लेकर जो विवाद उत्पन्न होते रहे हैं उन विवादों का स्पष्टीकरण कर दिया जाए, जिससे कि भविष्य में विवाद उत्पन्न होने की संभावना न हो सके। इससे सरकार की छवि भी दूषित नहीं होगी और इससे सरकारों की क्षमता में भी वृद्धि होगी, सुधार होगा। सरकारें बेहतर तरीके से काम कर सकेंगी, लड़ाई से दिमाग हटा करके काम में दिमाग लगा सकेंगी। ये पर्पस था और इस पर्पस के अनुरूप यह विधेयक पारित किया गया। क्या इसके पक्ष विपक्ष में क्या प्रावधान है उसकी चर्चा हम लोग करेंगे, लेकिन पक्ष विपक्ष में प्रावधानों की चर्चा करने से पहले हम लोग इसके प्रावधानों की चर्चा कर लेते हैं, क्या-क्या प्रावधान किए गए हैं इस विधेयक में। तो एक बार जरा क्वेश्चन पर नज़र डाल लेते हैं, फिर आगे चर्चा करते हैं। अगर कोई क्वेश्चन आया हो तो मैं ले लेता हूँ। ठीक है, क्वेश्चन अभी नहीं है आपका, ठीक है, तो क्वेश्चन नहीं है तो हम लोग आगे चर्चा करते हैं। पहले प्रावधान पढ़ लेते हैं कि इस अमेंडमेंट के द्वारा क्या प्रावधान निर्मित किए गए हैं, और उन प्रावधानों का अध्ययन करने के बाद उन प्रावधानों के पक्ष और विपक्ष में क्या तर्क हैं, क्योंकि मेन एग्जामिनेशन में ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि क्या पक्ष और विपक्ष में तर्क हैं और आप उससे कितने सहमत हैं, कितने सहमत नहीं हैं। तो निष्कर्ष क्या होना चाहिए आपका? तो निष्कर्ष को समझने से पहले, पक्ष विपक्ष को समझने से पहले क्या संशोधन किया गया है, संशोधन के प्रावधानों को समझते हैं। पहली बात, दिल्ली में जो गवर्नमेंट का मतलब है, सरकार का मतलब है, उस सरकार को स्पष्ट कर दिया गया है कि दिल्ली में सरकार का अर्थ जहां कहीं भी सरकार, दिल्ली के लिए सरकार शब्द का प्रयोग होगा, जहां कहीं भी दिल्ली के लिए सरकार शब्द का प्रयोग होगा, उस सरकार का अर्थ होगा लेफ्टिनेंट गवर्नर, ना कि मुख्यमंत्री, ना कि मुख्यमंत्री। चाहे यह दिल्ली की सरकार के विषय में हो, कार्यपालिका के विषय में हो, चाहे यह विधायिका के विषय में हो, यानी दिल्ली लेजिस्लेटिव असेंबली के विषय में हो। अर्थात अगर दिल्ली लेजिस्लेटिव असेंबली भी कोई कानून पारित करेगी, कोई विधेयक पारित करेगी, कोई कानून बनाना चाहेगी, तो अब वहाँ पर सरकार को मुख्यमंत्री नहीं लिखेगी, निर्वाचित सरकार नहीं लिखेगी, LG ही लिखना पड़ेगा, क्योंकि पहले कई बार दिल्ली की विधानसभा ऐसा कार्य कर चुकी है। तो ऐसा मतभेद न रह जाए, ऐसा विवाद न रह जाए, इसलिए यह स्पष्ट कर दिया गया कि चाहे दिल्ली की विधानसभा कोई कानून बनाए, चाहे संघ की संसद कोई कानून बनाए, सभी दशाओं में दिल्ली की सरकार का अर्थ लेफ्टिनेंट गवर्नर ही होगा। इसका अर्थ ये हुआ कि अब दिल्ली की विधानसभा कानून बना करके दिल्ली की सरकार को मुख्यमंत्री नहीं लिख सकेगी, जैसा कि पहले दिल्ली विधानसभा ने कई बार किया। तो अब नहीं लिख सकती, अब उसे LG ही लिखना पड़ेगा, क्योंकि डिफाइन करना होता है। जब आप आपने देखा होगा कोई कानून बनते हैं तो कानून में डेफिनेशन क्लॉज बनाया जाता है और उसमें विभिन्न पदों को डिफाइन किया जाता है। तो जहाँ भी सरकार को डिफाइन करना होगा LG के रूप में डिफाइन करना होगा। पहला संशोधन ये कर दिया गया, पहला अमेंडमेंट ये कर दिया गया। दूसरी बात ये कह दी गई कि जो दिल्ली की विधानसभा है, जो दिल्ली लेजिस्लेटिव असेंबली है, दिल्ली की विधानसभा है, विधानसभा को अपनी गतिविधियों को रेगुलेट करने के लिए, अपनी कार्यवाही को संचालित करने के लिए नियम बनाने का अधिकार होता है। संसद को अपनी कार्यवाही को चलाने के लिए नियम बनाने का अधिकार दिया गया है, राज्यों की विधानसभाओं को भी दिया गया है। ठीक उसी तरीके से दिल्ली की विधानसभा को भी अपनी कार्यवाही को संचालित करने के लिए नियम बनाने का अधिकार दिया गया।
लेकिन अब इसका अर्थ यह नहीं होना चाहिए कि दिल्ली की विधानसभा ऐसा कोई नियम बना ले जो संसद की भूमिका के विपरीत चला जाए या देश में जो प्रैक्टिसेस डेवलप की गई हैं विधायिकाओं के कार्यों में, उन प्रैक्टिसेस के अगेंस्ट हों। इसलिए यह स्पष्टीकरण कर दिया गया, यह स्पष्टीकरण कर दिया गया कि दिल्ली विधानसभा की कार्यवाही के जो नियम होंगे वो कार्यवाही के नियम लोकसभा से संगत होंगे, यानी लोकसभा के अनुरूप होंगे। इसका अर्थ ये हुआ कि जिन नियमों के आधार पर लोकसभा चलाई जाती है, अगर दिल्ली की विधानसभा अपनी कार्यवाही को चलाने के लिए कोई नियम बनाना चाहती है तो वह नियम उसी प्रकार बनाएगी जैसे लोकसभा की कार्यवाही चलती है। उनमें से कुछ चेंज कर सकती है, लेकिन ऐसे परिवर्तन लोकसभा की कार्यवाही से विसंगत नहीं होने चाहिए। ऐसे नियम लोकसभा की कार्यवाही से विसंगत नहीं होने चाहिए, इनकंसिस्टेंट नहीं होने चाहिए। ऐसे नियम लोकसभा की कार्यवाहियों के विरोधी नहीं होने चाहिए। ऐसे नियम लोकसभा की कार्यवाहियों के अनुरूप ही होने चाहिए। तो दिल्ली विधानसभा की कार्यवाही के जो नियम बनाए जाएंगे वह लोकसभा की कार्यवाही के नियमों के विरोधी नहीं होने चाहिए, यानी लोकसभा की कार्यवाही के नियमों के अनुरूप ही विधानसभा की कार्यवाही चल सके, यह सुनिश्चित किया गया। दूसरा संशोधन किया गया। तीसरा संशोधन किया गया। तीसरा जो संशोधन किया गया, तीसरा संशोधन करके यह प्रावधान कर दिया गया कि दिल्ली की विधानसभा को, क्योंकि दिल्ली की विधानसभा इंक्वायरी कमीशन सेटअप करती रही है, तो यह व्यवस्था कर दी गई कि दिल्ली की विधानसभा किन मुद्दों पर इंक्वायरी कमीशन सेटअप नहीं कर सकती या एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन नहीं ले सकती या एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन की इंक्वायरी नहीं कर सकती। तो किसी भी प्रकार के एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन की इंक्वायरी ना हो सके या कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन की इंक्वायरी ना हो सके, यह स्पष्टीकरण कर दिया गया। क्या स्पष्टीकरण किया गया? पहला कहा गया कि जो डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन है, डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन, of Delhi, NCT Delhi, National Capital Territory Delhi, जो दिल्ली के प्रशा रोजमर्रा प्रशासन, दैनिक प्रशासन या रोजमर्रा के प्रशासन के मामले हैं, जो दैनिक प्रशासन के मामले हैं, अगर दैनिक प्रशासन के मामलों के संबंध में कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन लिया जाता है तो ऐसे एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन के संबंध में दिल्ली विधानसभा को कोई इंक्वायरी सेटअप करने का अधिकार नहीं होगा। दूसरी बात, कोई भी डेट, ये तो डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन है, इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन अगर दिल्ली की सरकार के द्वारा, अगर दिल्ली की सरकार के द्वारा कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन लिया जाता है, प्रशासकीय निर्णय लिया जाता है, प्रशासकीय महत्व का निर्णय लिया जाता है, तो उस एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन के खिलाफ कोई भी इंक्वायरी सेटअप नहीं की जाएगी। अगर दिल्ली की विधानसभा इसके विरुद्ध कोई भी नियम बनाती है तो वह नियम शून्य होगा, और अगर दिल्ली की विधानसभा ने इसके विरोध में कोई नियम बना रखा होगा, कोई नियम बना रखा होगा तो वो भी शून्य होगा, वो भी शून्य होगा। तो इसके विरुद्ध कोई नियम दिल्ली की विधानसभा नहीं बना सकती और दिल्ली की विधानसभा इन मामलों में जांच नहीं कर सकती। इसके बाद अगला अमेंडमेंट किया गया, अगला संशोधन किया गया, LG को अनुमति देने का अधिकार दिया गया है। अनुमति विधेयकों पर, जो विधेयक दिल्ली विधानसभा के द्वारा पारित किए जाते हैं वे विधेयक LG के पास भेजे जाएंगे अनुमति के लिए। लेकिन LG को ये अधिकार दिया गया है, LG को ये अधिकार दिया गया है कि कुछ विधेयक राष्ट्रपति के लिए आरक्षित करे, और किन विधेयकों को यह राष्ट्रपति के लिए आरक्षित करेगा इसका स्पष्टीकरण कर दिया गया है। यहाँ से प्री के लिए प्रश्न बन सकते हैं इस फैक्ट से कि कौन-कौन से विषय LG राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित कर सकता है, क्योंकि इस तरीके के फैक्ट पर स्टेट के लिए भी क्वेश्चन बनते रहे हैं। तो अगर दिल्ली की विधानसभा कुछ विधेयक पारित करती है तो LG उसे राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित कर लेगा। कौन-कौन से विधेयक राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित किए जाएंगे उसकी लिस्ट इस संविधान इस अधि इस संशोधन अधिनियम के माध्यम से इस संशोधन अधिनियम के माध्यम से वर्णित कर दी गई है, जिससे डिस्प्यूट आगे ना हो। कौन-कौन से? पहली बात, अगर DELHI HIGH COURT के पावर को डिमिनिश करते हो, की शक्ति को कमज़ोर करने वाला कोई विधेयक, अगर दिल्ली उच्च न्यायालय की शक्ति को कमज़ोर करने वाला कोई विधेयक पारित करता है करती है दिल्ली विधानसभा, तो LG उसे राष्ट्रपति के लिए आरक्षित कर लेगा। दूसरी बात, राष्ट्रपति LG को निर्देश दे, जिस विषय पर निर्देश दे दे, राष्ट्रपति लेफ्टिनेंट गवर्नर को निर्देश दे कि ऐसा विषय उसके लिए आरक्षित किया जाए, तो जो विषय राष्ट्रपति के द्वारा LG को डायरेक्ट किया जाएगा वह विषय LG राष्ट्रपति के लिए आरक्षित कर लेगा, अगर उससे संबंधित कोई भी विधेयक है तो। जितने भी वेतन भत्ते हैं, किसके किसके वेतन भत्ते? जो दिल्ली विधानसभा के स्पीकर हैं, डिप्टी स्पीकर हैं, या मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हैं, विधानसभा सदस्य हैं, इन सब के वेतन भत्तों से संबंधित, या मंत्री हैं, मिनिस्टर हैं, इन सब के वेतन भत्तों से संबंधित अगर कोई विधेयक होगा तो वह विधेयक राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित कर लिया जाएगा, क्योंकि ऐसा विधेयक भी विगत वर्षों में विवादों में रहा। जब दिल्ली की वर्तमान सरकार आई तो एक विधेयक पेश किया गया और उस विधेयक में विधानसभा सदस्यों के वेतन भत्ते चार गुना बढ़ा दिए गए, फोर टाइम्स बढ़ा दिए गए। स्वाभाविक सी बात है कि बहुत ज़्यादा है। अगर आप उन्हें इतनी सैलरी दे रहे हैं, इतने अलाउंसेस दे रहे हैं, तो आप उनके ऊपर लाइबिलिटी भी तो तय कीजिए, अकाउंटेबिलिटी भी तो तय कीजिए। अकाउंटेबिलिटी तय करने वाला कोई कानून नहीं है, बस केवल अपनी सुविधाएं लेने वाला कानून है। अंधा बाटे रेवड़ी पुन पुनि अपने को दे। तो चार गुना बढ़ोतरी की गई। तो ऐसे विषय विवादों में रहे हैं। तो यह स्पष्ट कर दिया गया कि अगर स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, विधानसभा सदस्य, मंत्री, इन सब के वेतन भत्तों को लेकर के कोई भी बढ़ोतरी होती है तो ऐसा विधेयक राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित किया जाएगा। अगली बात, अगर राजभाषा National Capital Territory की ऑफिशियल लैंग्वेज को लेकर के, राजभाषा को लेकर के अगर कोई भी विधेयक पारित करती है दिल्ली विधानसभा, तो ऐसा विधेयक राष्ट्रपति के विचार के लिए LG आरक्षित करेगा। और अंतिम बात, पांचवी बात, अगर विधानसभा कोई ऐसा विधेयक पारित करती है जो उसके शक्ति से बाहर है, विधानसभा के क्षेत्राधिकार से बाहर अगर कोई ऐसा विधेयक पारित कर लिया जाता है जो विधानसभा के क्षेत्राधिकार से बाहर नजर आता है, तो ऐसे विधेयक को भी ऐसे विधेयक को भी राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित कर लिया जाएगा। तो ये बड़ा अमेंडमेंट है कि LG राष्ट्रपति के विचार के लिए विधेयकों को आरक्षित करेगा। और अंतिम संशोधन जो किया गया है इसके माध्यम से, वह किया गया, ये बिल्कुल संविधान के अनुरूप है जैसा कि संविधान के अन्य भागों में किया गया है। जैसा कि हम लोग पढ़ते हैं, जब राज्यों के बारे में पढ़ते हैं तो हम लोगों ने पढ़ा है कि राज्य का शासन राज्यपाल के नाम से चलाया जाएगा या राज्यपाल के नाम से किया हुआ कहा जाएगा। आर्टिकल 166। संघ के बारे में हम लोग पढ़ते हैं कि संघ का शासन राष्ट्रपति के नाम से किया हुआ कहा जाएगा, आर्टिकल 77। तो ये प्रावधान ठीक उसी के अनुरूप है। और यह प्रावधान कहता है कि जो दिल्ली का शासन है, जो दिल्ली का शासन है या दिल्ली की सरकार है या दिल्ली का शासन है, वो LG के नाम से चलाया जाएगा। तो ये विवादित नहीं होना चाहिए क्योंकि इसी के अनुरूप संविधान में सारे प्रावधान बनाए गए हैं। राज्यों के लिए भी इसी के अनुरूप प्रावधान बनाया गया है और दिल्ली तो UNION TERRITORY है, UNION TERRITORY है। हमने अभी आपको बताया कि संघ और राज्यों के लिए भी आर्टिकल 77 और 166 में प्रावधान किए गए हैं। तो उसी के अनुरूप ये प्रावधान कहता है कि दिल्ली की सरकार LG के नाम से चलाई जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि जितने भी एक्शन, जितने भी गवर्नमेंट एक्शन होंगे, जितने भी सरकारी कदम उठाए जाएंगे, जितने भी सरकारी निर्णय लिए जाएंगे, सब LG के नाम से लिए जाएंगे। दिल्ली सरकार जितने भी निर्णय लेगी वो LG के नाम से लेगी। क्योंकि अभी एक नया विवाद उभर कर सामने आया था अभी हाल में ही, जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली की योजना है, जिसके तहत संघ सरकार की योजना है, पुरानी योजना है, आज की योजना नहीं है। तो संघ सरकार की योजना है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत अनाज बांटे जाते हैं गरीबों को। आप बाकी आप डिटेल जानते हैं। तो अभी दिल्ली की सरकार ने क्या किया, दिल्ली के मुख्यमंत्री ने क्या किया कि उसका नाम बदल दिया और उसे मुख्यमंत्री अनाज वितरण योजना करके कुछ उसका नाम रख दिया।
और कहा कि डोर टू डोर हम इसका सप्लाई करेंगे। तो जब संघ सरकार के पास ये मैसेज गया कि ये तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का नाम ही बदल दिया इसने और नाम बदल करके मुख्यमंत्री वितरण योजना कुछ इस टाइप का नाम कर दिया, तो संघ सरकार ने इस पर आपत्ति प्रकट की कि जो संघ सरकार की योजनाएं हैं उन संघ सरकार की योजनाओं का नाम बदलने की अनुमति या नाम बदलने की शक्ति राज्यों के पास नहीं होती, राज्यों के पास भी नहीं होती। दिल्ली तो UNION TERRITORY है, तो एक राज्य का मुख्यमंत्री संघ की सरकार के द्वारा चलाई जाने वाली योजना का नाम कैसे बदल सकता है अपने राज्य में? कोई राज्य ऐसा नहीं कर सकता, आज तक कोई ऐसा एग्जाम्पल नहीं। और दिल्ली तो UNION TERRITORY है, तो दिल्ली की सरकार कैसे नाम बदल सकती है? हालांकि आपत्ति प्रकट की गई, दिल्ली की सरकार ने जब देखा कि मामला बढ़ रहा है, विवाद बढ़ रहा है, तो उसने अपने इस निर्णय में संशोधन कर लिया, क्योंकि उसे लगा कि मामला कोर्ट तक पहुंच जाएगा तो फिर से बदनामी होगी सरकार की, क्योंकि निर्णय एडमिनिस्ट्रेटिव रूप से गलत था, कॉन्स्टिट्यूशनल रूप से गलत था, लीगल रूप से गलत था दिल्ली सरकार का, तो कदम विड्रा कर लिया गया। तो स्पष्टता कर दी गई, अब अब स्पष्टता कर दी गई कि दिल्ली सरकार के सारे निर्णय LG के नाम से लिए जाएंगे। इसके अलावा ये ये स्पष्टीकरण हो गया। इस स्पष्टीकरण के अलावा यह भी कह दिया गया कि कोई भी अगर एग्जीक्यूटिव एक्शन लिया जाता है दिल्ली के सरकार के द्वारा, कोई अगर कार्यपालिका कार्यवाही की जाती है, कोई भी एग्जीक्यूटिव एक्शन लिया जाता है, जैसे मंत्री कोई निर्णय ले ले, एग्जीक्यूटिव एक्शन का मतलब है मंत्री कोई निर्णय ले ले, मंत्रिपरिषद कोई निर्णय ले ले, मुख्यमंत्री कोई निर्णय ले ले, मंत्रिपरिषद कोई निर्णय ले ले, कोई अन्य मंत्री निर्णय ले ले, ये सब एग्जीक्यूटिव एक्शन है। तो अगर कोई भी एग्जीक्यूटिव एक्शन लिए जाते हैं, उन एग्जीक्यूटिव एक्शन के लिए LG डिक्लेयर कर सकता है, LG घोषणा कर सकता है कि उसकी ओपिनियन ली जाए, LG की ओपिनियन ली जाए, LG की राय ली जाए, LG की ओपिनियन ली जाए। ये बड़ा विवादित रहा, बहुत सारे सरकार ने निर्णय लिए और LG ने कहा कि भाई ये तो हमारे अधिकार क्षेत्र में भी आता है, UNION TERRITORY है दिल्ली, इसलिए हमसे भी राय लेनी चाहिए थी, हमसे राय लेकर के तुमने निर्णय नहीं लिया इसलिए हम साइन नहीं करेंगे, इसलिए लागू नहीं होगा। तो ऐसे बहुत सारे निर्णय विवादों में रहे। तो ये स्पष्टीकरण कर दिया गया कि अगर कोई भी एग्जीक्यूटिव एक्शन लिया जाता है, यानी दिल्ली का मंत्री कोई निर्णय लेता है, मुख्यमंत्री कोई निर्णय लेता है, मंत्रिपरिषद कोई निर्णय लेती है, तो ले सकती है। लेकिन अगर LG यह डिक्लेयर कर देता है कि अगर ऐसे मुद्दों पर निर्णय लेने से पहले LG की ओपिनियन लेना जरूरी होगा, तो LG की ओपिनियन ली जाएगी और LG की ओपिनियन के बाद ही निर्णय लिया जाएगा, तभी वह निर्णय कानूनी रूप से मान्य होगा, विधिक रूप से मान्य होगा, अन्यथा मान्य नहीं होगा।
अन्यथा कानूनी रूप से मान्य नहीं। तो यह स्पष्टीकरण कर दिया गया, यह निर्धारित कर दिया गया, यह संशोधन है, यह संशोधन है। अब इस संशोधन के पक्ष और विपक्ष में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। इस संशोधन का प्रभाव क्या है? इस संशोधन का प्रभाव यह है कि दिल्ली की सरकार पर LG का महत्व बढ़ गया, LG का महत्व बढ़ गया। SUPREME COURT के जजमेंट से, जो 2018 का SUPREME COURT का जजमेंट है, उस जजमेंट से LG का महत्व घटा था, LG का महत्व कमजोर हो गया था और जो विवादित स्थितियां थीं वह विवादित स्थितियां बहुत अधिक स्पष्ट भी नहीं हो पाई थी। लेकिन इस संशोधन के माध्यम से LG के महत्व में वृद्धि हुई है और अधिक स्पष्टता आई है अधिकार क्षेत्र को लेकर LG वर्सेस CM के बीच, लेफ्टिनेंट गवर्नर और मुख्यमंत्री के बीच अपने शक्तियों को लेकर के, अपने अधिकार क्षेत्र को लेकर के, अपने दायित्वों को लेकर के अधिक स्पष्टता कर दी गई है, जिससे कि भविष्य में कोई भी विवाद उत्पन्न होने की संभावना न रहे। ये इसका प्रभाव है मुख्य रूप से। लेकिन अब आलोचनाओं का केंद्र भी बना है, इसके लिए आलोचना भी की जा रही है इस संशोधन की, या इसके विपक्ष में तर्क दिए जा रहे हैं। क्या आलोचना की जा रही है, क्या विपक्ष में तर्क दिया जा रहा है? पहली बात यह कहा जा रहा है कि यह SUPREME COURT के निर्णय के अनुरूप नहीं है। SUPREME COURT का जो निर्णय दिया गया 2018 में, ये उसके अनुरूप नहीं है, उसका विरोधी है। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि SUPREME COURT के निर्णय में क्लैरिटी नहीं है। जब हम प्रक्रिया के धरातल पर आते हैं, कार्यान्वयन के धरातल पर आते हैं, तो प्रक्रियात्मक बिंदुओं में अधिक स्पष्टता की आवश्यकता होती है। SUPREME COURT के जजमेंट ने सैद्धांतिक रूप से तो स्पष्टता ला दी, सैद्धांतिक रूप से स्पष्टता ला दी, लेकिन व्यावहारिक धरातल पर प्रक्रियाओं में स्पष्टता नहीं आ सकी। इसलिए उस अस्पष्टता को लाना जरूरी था। तो लोग आलोचना कर रहे हैं कि SUPREME COURT के निर्णय के अनुरूप नहीं है, लेकिन यह आलोचना तर्कसंगत नहीं है, यह आलोचना उचित नहीं है, क्योंकि SUPREME COURT के जजमेंट में भी कुछ अस्पष्टता के बिंदु बने हुए हैं जो 2018 में दिया गया। दूसरी बात, संसदीय मान्यता के विपरीत कहा जा रहा है। क्वेश्चन भी जरा मैं ले लूँ, एक बार आपका क्वेश्चन भी आ गया है। अ, अमित का कहना है कि अ, पहली क्लास है आपकी। हाँ अमित, तो कोई बात नहीं, ये तो फ्री क्लासेस हैं आपके लिए और ये वीकली होती हैं, नए मुद्दों पर होती हैं, विचार विमर्श के लिए होती हैं, गहराई के साथ होती हैं। सतही केवल तथ्यात्मक जानकारी यहाँ पर नहीं दी जाती।
सामयिक विमर्श के रूप में हम लोग जिन मुद्दों पर चर्चा करते हैं, हम लोग गहराई में जाकर चर्चा करते हैं, जिससे आप क्वालिटी वाले आंसर लिख सकें, क्वालिटेटिव आंसर राइटिंग कर सकें, अच्छे नंबर पाने वाले आंसर राइटिंग कर सकें। तो स्वाभाविक सी बात है कि गहराई में विश्लेषण करने पर आ, सभी बच्चों को ये विश्लेषण पसंद नहीं आएंगे, कुछ ही बच्चों को पसंद आएंगे जो वास्तव में एग्ज़ाम के लिए सिंसियर हैं। तैयारी तो बहुत सारे बच्चे करते हैं, लेकिन सिंसियरिटी कम बच्चों में होती है। ये छुपा हुआ तथ्य नहीं है, ये ओपन फैक्ट है। तो स्वाभाविक सी बात है। तो हम लोग जो विश्लेषण करते हैं यहाँ पर इस सामयिक विमर्श में, हम लोग उन बातों को ध्यान में रखकर करते हैं कि किसी भी विषय के उन सारे पहलुओं को कवर कर लिया जाए जहाँ से प्रश्न बनने की संभावना है। तो ये कोई रेगुलर क्लास नहीं है, ये केवल विभिन्न मुद्दों पर एक ऐसी चर्चा है जो आपके एग्जामिनेशन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है और ये विषय प्री और मेन दोनों के लिए इम्पॉर्टेंट है। इसके पहले भी जो डिस्कशन हम लोगों ने किया है वो ऐसे ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक हैं जिन पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं। तो ठीक है, बाकी और कोई क्वेश्चन नहीं है अभी आपका। तो पहले हमने बताया कि यह आलोचना की जा रही है कि यह उच्चतम न्यायालय के निर्णय के अनुरूप नहीं है। दूसरा, संसदीय मान्यता के विपरीत कहा जा रहा है, क्योंकि संसदीय मान्यता क्या है? संसदीय मान्यता है कि उच्चतम जो उच्चतम न्यायालय का निर्णय था कि LG मंत्रिपरिषद के सलाह के आधार पर ही कार्य करेगा, वह मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य होगा। यही है संसदीय मान्यता। तो यहाँ संसदीय मान्यता नहीं चलेगी क्योंकि दिल्ली स्टेट नहीं है, दिल्ली UNION TERRITORY है। UNION TERRITORY का शासन संघ के हाथों में होता है, केंद्र के हाथों में होता है। इसलिए जो संसदीय मान्यताएं हैं वे सैद्धांतिक रूप से अच्छी हैं, राज्य और संघ के लिए अच्छी हैं, लेकिन संघ राज्य क्षेत्रों के लिए जिनका प्रशासन केंद्र के नियंत्रण में चलाया जाता है उनके लिए उपयोगी और कारगर सैद्धांतिक रूप में नहीं है। इसलिए उनमें व्यावहारिक रूप में संशोधन किया गया है और LG को प्रमुखता दी गई है। यह भी कहा जा रहा है कि इसने विधानसभा, दिल्ली की विधानसभा और मुख्यमंत्री की शक्ति को कमज़ोर कर दिया है। ये पक्ष विपक्ष में बिंदु आ सकते हैं आपके एग्जामिनेशन में, तो हम लोग चर्चा कर लें। तो विधानसभा और मुख्यमंत्री की शक्ति को कमज़ोर कर दिया है, यह कहना तर्कसंगत नहीं है, क्योंकि दिल्ली विधानसभा को समवर्ती सूची और राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार है, जो मैंने आपको बताया। समवर्ती सूची के सभी विषय, राज्य सूची के सभी विषय, किंतु प्रविष्टि संख्या one two eight eighteen, one two eighteen, sixty four, sixty five, sixty six को छोड़ करके, तो सभी विषयों पर कानून बनाने का अधिकार विधानसभा को है। लेकिन स्वाभाविक सी बात है कि दिल्ली UNION TERRITORY है, UNION TERRITORY को ध्यान में रखते हुए दिल्ली की विधानसभा पर कुछ रिस्ट्रिक्शन होने चाहिए।
जिससे कि वह संसद के बनाए गए कानून के अनुरूप ही अपनी भूमिका का निर्वाह कर सके। तो केवल और केवल वे रिस्ट्रिक्शन इम्पोज किए गए हैं, अन्यथा शक्तियों में कोई कमजोरी नहीं लाई गई है। दूसरी बात, यह कहा गया कि मुख्यमंत्री की शक्ति को कमज़ोर किया गया, यह भी आलोचना गलत है, क्योंकि मुख्यमंत्री को सारे एग्जीक्यूटिव एक्शन लेने की आज़ादी है, एग्जीक्यूटिव डिसीजन लेने की आज़ादी है। कुछ मामलों में वो LG से ओपिनियन नहीं भी लेगा, लेकिन जिन मामलों में LG उसे डायरेक्ट करेगा कि वह LG की ओपिनियन के बाद डिसीजन ले, वो LG की ओपिनियन के बाद डिसीजन लेगा। तो मुख्यमंत्री की शक्ति पर सीमाएं लगाई गई हैं, उसकी शक्ति को कमज़ोर नहीं किया गया है। और सीमाएं इसलिए लगाई गई हैं क्योंकि दिल्ली UNION TERRITORY है, स्टेट नहीं है। तो जब भी दिल्ली के बारे में हम चर्चा करते हैं तो सबसे पहला पॉइंट हमें ये ध्यान रखना है कि कोई भी एनालिसिस करते समय हमें ये ध्यान रखना है कि दिल्ली UNION TERRITORY है, स्टेट नहीं, स्टेट नहीं, और स्टेटहुड नहीं दिया जा सकता। BALAKRISHNAN COMMITTEE की रिपोर्ट ने यह साफ साफ लिखा है कि दिल्ली को स्टेटहुड का दर्जा नहीं दिया जा सकता। SUPREME COURT ने भी इसी विचार को एक्सेप्ट किया है और माना है 2018 के जजमेंट में। LG की शक्ति में वृद्धि कर दी गई है, असीमित वृद्धि कर दी गई है, यह आलोचना की जाती है, गलत है। LG की शक्ति में वृद्धि की गई है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन असीमित वृद्धि नहीं है। असीमित वृद्धि इसलिए नहीं है क्योंकि LG एजेंट है राष्ट्रपति का, वह राष्ट्रपति का एजेंट है, इसलिए LG की असीमित शक्तियों का कोई अर्थ ही नहीं रहता, क्योंकि राष्ट्र LG राष्ट्रपति के इशारे पर काम करता है, राष्ट्रपति के लिए काम करता है। तो ये आलोचनाएं हैं, ये विपक्ष के तर्क हैं जो इस संशोधन के विपक्ष में दिए जा रहे हैं। लेकिन हम लोग इस संशोधन के पक्ष में भी अपने तर्क रखते हैं, संशोधन के पक्ष में तर्क रखते हैं और इसी आधार पर निष्कर्ष भी लिखते हैं, इसी आधार पर हमारा कंक्लूजन भी होता है। क्या है संशोधन का पक्ष? पहली बात कि दिल्ली का स्टेटस, दिल्ली UNION TERRITORY है, UNION TERRITORY है, ये स्टेट नहीं है, ये स्टेट नहीं है। और अगर हम इस बात को समझ जाते हैं कि दिल्ली UNION TERRITORY है, स्टेट नहीं है, तो सारी बातें अपने आप क्लियर है। किसी भी प्रकार के विवाद की और किसी भी प्रकार की आलोचना का कोई स्थान नहीं बचता। केवल इतना ही समझ लेने से कि दिल्ली UNION TERRITORY है और दिल्ली UNION TERRITORY के साथ साथ कैपिटल भी है, राजधानी भी है, नेशनल कैपिटल भी है। अगर इन दो तथ्यों को गहराई से समझ लिया जाए तो बाकी किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं रह जाती। और UNION TERRITORY और कैपिटल होने के कारण दिल्ली का शासन केंद्र के हाथों में क्यों होना चाहिए, ये विश्लेषण हम लोगों ने BALAKRISHNAN COMMITTEE की रिपोर्ट की चर्चा करते हुए विस्तार से कर ली है कि क्यों ऐसा होना चाहिए। तो दिल्ली UNION TERRITORY है, नेशनल कैपिटल है, इसलिए दिल्ली पर केंद्र का नियंत्रण होना चाहिए, संघ का नियंत्रण होना चाहिए।
जब DELHI HIGH COURT ने जजमेंट दिया था तो DELHI HIGH COURT ने इसी बात को स्वीकार किया था कि ARTICLE 239 को इग्नोर नहीं किया जा सकता। दिल्ली के बारे में कोई भी जजमेंट देते समय, दिल्ली के विषय में कोई भी जजमेंट देते समय ARTICLE 239 को इग्नोर नहीं किया जा सकता। ARTICLE 239 क्या कहता है? ARTICLE 239 ये कहता है कि अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ये कहता है कि दिल्ली संघराज्य क्षेत्र है और दिल्ली का शासन राष्ट्रपति के द्वारा चलाया जाएगा। तो यही बात यहाँ भी लागू होती है। और इस प्रकार, इस प्रकार जो भी संशोधन किया गया है, जो भी अमेंडमेंट किया गया है, वो UNION TERRITORY के अनुरूप है, वो UNION TERRITORY के अनुरूप है या UNION TERRITORY की भावना के अनुरूप है, संघ राज्य क्षेत्र की भावना के अनुरूप है। इसके अलावा DELHI HIGH COURT का जो 2016 का जजमेंट है उस जजमेंट के अनुरूप है। DELHI HIGH COURT का जो 2016 का जजमेंट है उसके अनुरूप है और संघ राज्य क्षेत्र, दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र है, इसलिए संघ राज्य क्षेत्र की भावना के अनुरूप है, इसलिए ये संशोधन उचित है। इस संशोधन को अतार्किक नहीं कहा जा सकता। तीसरी बात, LG और CM के बीच शक्तियों की अधिक स्पष्टता ला दी गई है, क्षेत्राधिकार की स्पष्टता कर दी गई है और इस प्रकार विवाद की संभावनाएं अब भविष्य में नहीं रह जाएंगी। अब तक जो विवाद विगत पाँच छः वर्षों में उत्पन्न हुए, यह दिल्ली और संघ राज्य क्षेत्र दोनों के लिए घातक रहा, सरकार की गुणवत्ता को कमज़ोर करने वाला रहा और छवि खराब करने वाला रहा। भविष्य में ऐसी स्थितियां उत्पन्न न हों, इसलिए यह दिल्ली और मुख्यमंत्री, दिल्ली के मुख्यमंत्री और LG के बीच शक्तियों का स्पष्ट स्पष्टीकरण करता है। साथ ही साथ विवाद की संभावना को निर्मूल करता है। निर्मूल मतलब जड़ रहित, समाप्त करता है। यह भविष्य में विवाद की संभावनाओं को निर्मूल कर देता है, समाप्त कर देता है, क्योंकि शक्तियों का स्पष्ट वर्गीकरण कर दिया गया है। तो जिन जिन मुद्दों पर अभी तक विवाद होते रहे उन सारे मुद्दों को आइडेंटिफाई किया गया और उन्हीं मुद्दों को ध्यान में रखते हुए ये संशोधन के प्रावधान बनाए गए। हम लोगों ने प्रावधानों के समय वो चर्चा कर ली थी। तो इसलिए यह अपेक्षा की जाती है कि अब भविष्य में विवाद की संभावना नहीं रहेगी और अगर विवाद की संभावना नहीं है तो विवाद की संभावना न होने से सरकार की क्षमता में वृद्धि होगी, सरकार की क्षमता में वृद्धि होगी अगर विवाद निर्मूल है। सरकार की छवि में सुधार होगा, छवि में वृद्धि होगी अगर विवाद की संभावनाएं निर्मूल हो जाती हैं। तो अब प्रश्न ये उत्पन्न होता है, लोग सवाल ये उठाते हैं कि भाई ठीक है, चलिए मान लिया आपकी ये बात, तो अगर ये सारी बातें ठीक हैं तो फिर निर्वाचित सरकार की जरूरत क्यों थी? दिल्ली में क्यों मुख्यमंत्री निर्वाचित किया? जैसे चल रहा था चलने देते 1991 के पहले, तो मुख्यमंत्री का निर्वाचन क्यों किया अगर उसे शक्तियां ज़्यादा नहीं देनी थी तो? तो उसका तर्क ये है कि मुख्यमंत्री को इसलिए निर्वाचित कर दिया गया क्योंकि दिल्ली की जनसंख्या बढ़ी और बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए जो लोगों की समस्याएं और लोगों की आवश्यकताओं का प्रबंधन है, समस्याओं का निदान और आवश्यकताओं का प्रबंधन है, वो लोकतांत्रिक तरीके से किया जा सके, डेमोक्रेटिक पैटर्न पर किया जा सके, यानी लोगों के निर्वाचित सरकार के माध्यम से किया जा सके, कल्याण के कार्य लोगों के निर्वाचित सरकार के माध्यम से किया जा सके, इस उद्देश्य के लिए सरकार का गठन कर दिया गया। लेकिन दिल्ली सरकार के गठन का उद्देश्य यह नहीं है, दिल्ली सरकार के गठन का उद्देश्य या मुख्यमंत्री के गठन का उद्देश्य, निर्वाचित सरकार के गठन का उद्देश्य यह नहीं है कि वह संविधान के प्रावधानों को, संविधान के प्रावधानों की अवहेलना कर ले जाए, संविधान के प्रावधानों का अतिलंघन कर ले जाए। यह निष्कर्ष, यह अर्थ नहीं लगाया जा सकता। तो जो CM का पद बनाया गया, निर्वाचित सरकार की व्यवस्था की गई, जो विधानसभा बनाई गई, ये सारी व्यवस्थाएं इसीलिए की गई जिससे LG को सहायता मिल सके, क्योंकि दिल्ली की सरकार का मुखिया LG है, लेफ्टिनेंट गवर्नर है। क्यों? क्योंकि यह प्रेसिडेंट का एजेंट है, यह राष्ट्रपति का एजेंट है और दिल्ली का शासन राष्ट्रपति के द्वारा चलाया जाना चाहिए। दिल्ली UNION TERRITORY है, इसलिए LG को सहायता देने के लिए, और यह सहायता कैसी हो? यह सहायता लोकतांत्रिक पैटर्न पर हो। अगर देखिए, दो तरीके से सहायता ली जा सकती थी। LG अपने लिए एक ग्रुप बना लेता, दस लोगों का, पंद्रह लोगों का एक नॉमिनेटेड ग्रुप बना लेता, पंद्रह लोगों को मनोनीत कर लेता, दस लोगों को मनोनीत कर लेता और कहता कि ये लोग जो सलाह देंगे उसी के आधार पर हम काम कर लेंगे। तो ये तो मनमानापन होता, लोकतांत्रिक पैटर्न नहीं होता। लोकतांत्रिक पैटर्न ये हुआ कि LG को सहायता देने के लिए, LG को मदद करने के लिए एक निर्वाचित सरकार बन गई और वह निर्वाचित सरकार लोकतांत्रिक पैटर्न पर LG को रिकमेंड करेगी, लोकतांत्रिक पैटर्न पर LG को सहायता देगी, लोकतांत्रिक पैटर्न पर LG को मदद करेगी, सहयोग करेगी और इस लोकतांत्रिक पैटर्न पर मिलने वाली सहायता और सहयोग के आधार पर LG काम करेगा। ये भावना है इसके पीछे, और इसी भावना के अनुरूप दिल्ली में विधानसभा और मंत्रिपरिषद का सृजन किया गया। दिल्ली में जो विधानसभा और मंत्रिपरिषद का सृजन किया गया उसका यह उद्देश्य और अर्थ कदापि नहीं था कि दिल्ली के मुख्यमंत्री को प्रमुखता दी जाए और राष्ट्रपति का कद घटा दिया जाए, राष्ट्रपति केवल नाममात्र का प्रधान बचे, सारी शक्तियां मुख्यमंत्री को दे दी जाएं, इसका यह अर्थ कदापि नहीं था। इसका यह अर्थ कदापि नहीं था। इसलिए नहीं था क्योंकि दिल्ली UNION TERRITORY है, दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र है। इसलिए दिल्ली के मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद और विधानसभा, इन सब की रचना इसीलिए की गई जिससे कि LG के माध्यम से जो सरकार दिल्ली की चलाई जा रही है वो लोकतांत्रिक पैटर्न पर चलाई जाए, लोकतांत्रिक पैटर्न पर LG को सहायता मिलती रहे और लोकतांत्रिक पैटर्न पर जो सहायता LG को मिल रही है LG उस आधार पर कार्य करे। यह थी भावना, यह था पर्पस, और यही भावना, यही पर्पस UNION TERRITORY के लिए बेस्ट फिट मॉडल बैठता है, बेस्ट फिट मॉडल बैठता है। लेकिन चूंकि इस भावना के विपरीत विवाद उत्पन्न होने लगे थे, इसलिए इन संशोधनों के माध्यम से जो अभी 2021 में संशोधन किए गए, इस संशोधन के माध्यम से इस भावना को और पुष्ट कर दिया गया, इस भावना को और मजबूत बना दिया गया। तो स्वाभाविक सी बात है कि जो संशोधन किए गए हैं वे संशोधन निरर्थक नहीं है, जो संशोधन किए गए हैं वे संशोधन व्यर्थ नहीं है, जो संशोधन किए गए हैं वे संशोधन असंवैधानिक नहीं है, जो संशोधन किए गए हैं वे संशोधन लोकतांत्रिक मान्यताओं के विपरीत नहीं है, जो संशोधन किए गए हैं वे संशोधन संसदीय लोकतंत्र की मान्यताओं के विपरीत नहीं है, बल्कि वे सारे संशोधन देश की राजधानी है दिल्ली, दिल्ली देश की UNION TERRITORY है, इस भावना के अनुरूप है और लोकतांत्रिक पैटर्न के अनुरूप इसलिए हैं क्योंकि LG लोकतांत्रिक पैटर्न पर निर्वाचित की गई सरकार की सहायता से ही अपनी भूमिका का निर्वाह करेगा। तो ये निष्कर्ष होगा, ये कंक्लूजन होगा। मुझे लगता है कि समझ में आया होगा जो बात मैंने आपको बताई, जो मैंने आपको चर्चा की। इसके बाद एक क्वेश्चन भी है आपका, क्वेश्चन ले लेते हैं। ये डिस्कशन हम लोगों का कंप्लीट हो चुका है, क्वेश्चन ले लेते हैं। शिव कुमार का कहना है, is this statutory amendment act to overturn 2018 constitutional bench judgment? नहीं नहीं नहीं, आलोचना के रूप में हमने आपको लिखा कि ये SUPREME COURT के जजमेंट का विरोधी है और समाचार पत्रों में लिखा गया, मीडिया में कहा गया कि यह SUPREME COURT के जजमेंट को पलटने के लिए है। गलत कहा गया, गलत लिखा गया। शिव कुमार, मैंने अभी आपको बताया कि LG मुख्यमंत्री की सहायता और सहयोग से कार्य करेगा। लोकतांत्रिक पैटर्न पर चुने गए मुख्यमंत्री सरकार की सहायता और सहयोग से कार्य करेगा।
इस बात को स्पष्ट करने के लिए और LG को वरीयता देने के लिए, क्योंकि दिल्ली UNION TERRITORY है इसलिए मुख्यमंत्री को वरीयता नहीं दी जा सकती। राज्य होता तो मुख्यमंत्री को वरीयता दी जाती राज्यपालों के ऊपर, जैसे दी गई है हमारे यहाँ। दिल्ली UNION TERRITORY है इसलिए मुख्यमंत्री को वरीयता नहीं दी जा सकती, इसलिए इन अधिकार क्षेत्र का स्पष्टीकरण करने के लिए यह संशोधन किया गया है। यह संशोधन उच्चतम न्यायालय के निर्णय को उलटता नहीं है, यह संशोधन उच्चतम न्यायालय के निर्णयों का विरोधी नहीं है, यह संशोधन उच्चतम न्यायालय के निर्णय के अनुसरण में है और उच्चतम न्यायालय के द्वारा गए दिए गए निर्णय को और अधिक स्पष्ट करता है, क्लियर करता है। क्योंकि उच्चतम न्यायालय ने संवैधानिक सिद्धांतों की बात कर दी कि भाई संवैधानिक सिद्धांत क्या है, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, और इस संवैधानिक सिद्धांत के आधार पर दिल्ली की सरकार चलाई जाएगी। ये बात तो ठीक है, ये बात हम भी एक्सेप्ट कर रहे हैं। इस संशोधन से हमने इस बात को डैमेज भी नहीं किया। लेकिन बात यह है कि जो प्रक्रियात्मक मुद्दे हैं, जो छोटे-छोटे डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन के मुद्दे हैं, उनमें तो स्पष्टीकरण आया ही नहीं SUPREME COURT के जजमेंट से, उनमें तो स्पष्टता आई ही नहीं। तो वह स्पष्टता लाई गई है इस अमेंडमेंट के माध्यम से। तो यह अमेंडमेंट SUPREME COURT के जजमेंट को ओवररूल नहीं करता, SUPREME COURT के जजमेंट को नष्ट नहीं करता। यह जजमेंट, यह अमेंडमेंट SUPREME COURT के जजमेंट को और अधिक एक्सप्लेन करता है और अधिक क्लैरिटी लाता है। ठीक है, क्लियर हुआ इस बात को? तो ये पूरी की पूरी चर्चा थी दिल्ली के संदर्भ में। उम्मीद है समझ में आया होगा यह विषय आपको, इम्पॉर्टेंट है अगले एक वर्ष तक एग्जामिनेशन के लिए। तो आज के लिए इस डिस्कशन को यहीं समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीक फिर किसी नए टॉपिक पर मुलाकात होगी, नए टॉपिक पर चर्चा होगी। आज के लिए इतना ही। Thank you.